Civil services with NEELESH channel आपका स्वागत करता है और फाइनली हम इस लास्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं COMPREHENSION और रीजनिंग को। 50 वीडियोज में हमने मैथमेटिक्स को बहुत ही अच्छे से कवर किया। COMPREHENSION के लिए जो मोस्ट बेसिक चीज़ें हैं वो मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। उसके अलावा रीजनिंग में कौन से टॉपिक्स को आप पे आपको स्पेशली ध्यान देना है वो मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद ये जो सीरीज थी ये हमारी ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों एक चीज़ हमेशा बात समझना कि अनलेस जो कुछ मैंने आपको पढ़ाया है अगर आपने उसको नहीं पढ़ा तो मेरे वीडियो बनाने का तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो अगर भी तक आपने CSAT के वीडियोस को नहीं देखा है और इग्नोर कर रखा है तो मेरी आपको सलाह है कि वीडियोस देख लीजिए, फीडबैक देख सकते हैं, सभी को बहुत पसंद आया है और बहुत बच्चों की मैथमेटिक्स में सुधार हुआ है। और एक चीज़ ध्यान रखना, इस टाइम पे जो यूपीएससी का CSAT का पेपर आ रहा है उसमें Maths और COMPREHENSION का रोल सबसे ज़्यादा है। रीजनिंग भी पूछते हैं बट रीजनिंग के क्वेश्चंस जो करंट स्टेटस है उसमें बहुत कम आ रहे हैं। COMPREHENSION में 24 से 27 से 28 सवाल पूछ रहे हैं वो, उसके अलावा 30-35 सवाल Maths के पूछ रहे हैं। तो आप समझ रहे हैं कि अगर आपने ये भी अच्छे से कर लिया तो आपके मैक्सिमम चांसेज होंगे कि आप CSAT क्वालिफाई कर जाएंगे। और इस वीडियो में मैं आगे बढ़ने से पहले लेकिन एक बहुत ही प्यारी सी छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूँ। एक गुरुकुल था, उस गुरुकुल में बच्चे जगह जगह से आके पढ़ाई करते थे और ऐसे ही उस गुरुकुल में फिर एक बच्चा आया, पढ़ने में कमजोर, सबने मना कर दिया था उसको, सारे टीचर्स मना कर चुके थे कि भैया ये तो बच्चा पढ़ ही नहीं सकता। तो उसने सोचा लास्ट एक गुरुकुल है, चलो भैया ट्राई कर ले। गुरुकुल पहुंच गया। अब होता क्या कि वो टीचर जो भी पढ़ाते हैं वहां पे गुरुकुल में, जो वहां पे गुरु थे, उनकी बातें उसको समझ में नहीं आती। सारे काम करता था वो गुरुकुल के, बर्तन धोने से लेके साफ सफाई से लेके हर काम करता था, लेकिन सिर्फ एक ऐसी पढ़ाई, एक ऐसी चीज़ थी जो उसे समझ में ही नहीं आ रही थी। बाकी बच्चे भी ये सारे काम करते थे बट उनको पढ़ाई भी समझ में आ रही थी। तो बाकी बच्चे अक्सर उसका मजाक उड़ाया करते थे कि तुम तो गधे हो, तुमसे तो कुछ हो ही नहीं सकता। और वो बच्चा उसके चलते इतना परेशान होने लगा कि वो अपने आप को कोसने लगा। अल्टीमेटली साल का एंड आया और उस साल के एंड के बाद जब वो बच्चा का रिजल्ट आया तो उस बच्चे ने देखा कि वो तो फेल हो गया। अब वो फेल हो गया है तो इसके चलते वो बहुत दुखी हुआ। वो अपने गुरुजी से बोला कि मुझे लगता है कि मैं पढ़ने के योग्य नहीं हूँ, तो मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। गुरुजी ने भी बोला ठीक है बेटा तुम चले जाओ, मुझे भी यही फील हो रहा है क्योंकि इतना पढ़ाने के बाद, इतनी कोशिशें करने के बाद, इतने सारे मेथड्स बताने के बाद तुम पढ़ नहीं पा रहे हो, शायद तुम्हारे भाग्य में ये जो पढ़ाई है ये तो है ही नहीं। अब इस पे वो बच्चा जो था वो दुखी होके एकदम बेरुखी से जा रहा था, बड़ा दुख दुखी था और वो आगे बढ़ता जा रहा था। तभी उसे रास्ते में प्यास लगी, तो कुआँ ढूंढते ढूंढते वो थोड़ा सा आगे बढ़ा तो एक कुएं के पास पहुंचा। तो वहाँ पे एक महिला थी, वो आपको पता है ना रस्सी से बाल्टी डाल के पानी खींचते हैं, तो वो भी महिला रस्सी से बाल्टी में जो रस्सी थी उससे बांध के बाल्टी कुएं से पानी निकालने की कोशिश कर रही थी, पानी निकाल रही थी। बट सडनली उस बच्चे की जो नज़र पड़ी उस कुएं के पत्थर पे पड़ी। आपने देखा है ना, जो ये कुआं होता है कुछ कुछ ऐसा होता है और यहाँ पे एक चक्री टाइप का, तो उसके बाद ये निकालते हैं ऐसे, बट इससे ये जो रस्सी होती है यहाँ से रगड़ती रहती है। तो उसने बोला कि अरे यहाँ पे तो ये ये रग, रगड़न के चलते ही ये कैसे, ये जो छेद कैसे हो गया इस पत्थर में। तो वो बच्चा बोला, वो जो महिला थी उस बच्चे से बोलती है कि ये इसलिए हुआ क्योंकि जो रस्सी थी इसे बार बार इस र, इससे रगड़ती रही और इससे इसके चलते इसमें छेद हो गया। अब इस बच्चे को लगा कि इतनी सॉफ्ट रस्सी और चट्टान जैसा ये पत्थर जिस पे कुआं ये बना हुआ है, जब इतनी सॉफ्ट रस्सी ने इस पत्थर में छेद कर दिया तो मैं पढ़ाई क्यों नहीं कर सकता। उसने इसको इक्वेट किया प्रैक्टिस से कि पर डे वही चीज़ रिपीट होती है, पर डे वही चीज़ रिपीट होती है, फाइनली इसमें भी छेद हो गया। तो अगर मैं डेली प्रैक्टिस करूंगा, मैं डेली मेहनत करूंगा, तो क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है कि मैं किसी दिन कुछ ऐसा कर लूं कि मेरे भी, मुझे भी लोग जाने पढ़ाई करने के लिए। और ये वापस गुरुकुल आया और आचार्य जी से बोला कि आचार्य जी मैं पढ़ना चाहता हूँ। और आचार्य जी ने बोला चलो भैया कोशिश कर लो। और फिर इस बच्चे ने जी जान लगा दी। और आपको पता है मैं किस बच्चे की कहानी सुना रहा हूँ? महर्षि वरदराज। उन्होंने बड़ी फेमस आगे जाके किताब लिखी जिसका नाम आप लोग जानते हैं, सिद्धांत कौमुदी, लघु सिद्धांत कौमुदी नाम से जानते हैं, सरसी सिद्धांत कौमुदी नाम से जानते हैं। तो उस बच्चे ने वहां पे यह सीखा कि प्रैक्टिस से और खुद पे विश्वास से, डिटर्मिनेशन से, आपने देखा कि उस बच्चे के अंदर क्या चेंजेस आ गए। वो एक महर्षि बन गया आगे जाके, जिसे कभी पढ़ाई समझ में नहीं आती। और ये तो यार यूपीएससी का एग्जाम है, छोटू सा इन्नू सा एग्जाम है। जब उस बच्चे को कुछ नहीं समझ में आता तब वो जब ये एग्जाम निकाल लिया, उसने जिंदगी का एक सबसे बड़ा एग्जाम निकाल लिया कि उसने पढ़ाई को समझ लिया, तो आप क्यों नहीं निकाल सकते? अगर आपको नहीं समझ में आ रही पढ़ाई तो इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं कर सकते, but the thing is that आपको अपने आप को पुश करना पड़ेगा। जिंदगी में जो भी लोग सक्सेसफुल है ना दोस्त, वो वही लोग हैं जिन्होंने रेगुलर प्रैक्टिस की है डिसिप्लिन के साथ और एक विश्वास रखा है, डिटर्मिनेशन रखा है कि मैं कर सकता हूँ। कितने ऐसे लोग हैं जो तुरंत गिव अप कर देते हैं। किसी ने बोला भैया तेरे से नहीं हो सकता, तुमने बोल दिया हाँ भैया हमसे नहीं हो सकता। ऐसे लोगों से दूर रहना, अपने ऊपर विश्वास करना, अपने सपनों के ऊपर विश्वास करना, पढ़ते रहना, एक ना एक दिन आप बहुत अच्छी जगह जरूर पहुंचोगे। तो ये चीज दिमाग से निकाल दो कि आप एक कमजोर बच्चे हो, बाहर में जाए दुनिया।
अगर कोई ऐसा कह रहा है ना कि तुम नहीं कर सकते, तो ऐसे लोगों को बाहर में जाओ, पढ़ाई करके दिखाओ, सिलेक्शन लेके दिखाओ। तो चलिए आगे बढ़ते इसी के साथ COMPREHENSION पे, क्योंकि COMPREHENSION में प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ेगी, तो इस कहानी की भी जरूरत थी। आइए अब इस वीडियो पे मुद्दे पे आते हैं। Handle comprehension like never before, और इस वीडियो का जो प्राइमरी टारगेट है वो है एक्यूरेसी को इंक्रीज करना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइम है। लेकिन इस चीज़ पे हम आने से पहले मैं बता दूं कि ये वीडियो प्राइमरीली जो है वो COMPREHENSION पे बेस्ड होगा। रीजनिंग में मैं कुछ टॉपिक्स आपको बताऊंगा जो आपको इस तैयार करने हैं। यूट्यूब पे बहुत सारे किसी ना किसी के वीडियो पड़े होंगे, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा होगा वो टॉपिक नहीं होता है तो आप उनके वीडियोस देख लेना। Maths हमने कर लिया है और इससे बेहतरीन वीडियोज आपको CSAT के लिए नहीं मिलेंगे, तो यहाँ से कर लीजिए। 50 वीडियोज हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बट आप मैथमेटिक्स आपको आगे परेशान नहीं करेगा। इनफैक्ट आप इंडिया के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर ये टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन है तो ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले समझते हैं कि प्रॉब्लम्स। देखो यार, अभी इस COMPREHENSION में ना जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आप फेस कर सकते हो, कुछ लोगों को टाइम का इशू रहता है, बोलते हैं सर टाइम कम पड़ जाता है पढ़ने के लिए, COMPREHENSION को हैंडल करने के लिए टाइम कम पड़ जाता है। दूसरी चीज, दूसरा इश्यू हो सकता है कि आपको समझ में नहीं आता। देखो कुछ बच्चे ऐसे जिनकी पढ़ने की स्पीड बहुत स्लो है, ये प्रॉब्लम हो सकती है भैया आप COMPREHENSION को बहुत स्लोली पढ़ रहे होते हो। दूसरा वो बच्चा होता है जिसे COMPREHENSION पढ़ तो लेता है स्पीड में, लेकिन समझ में नहीं आता। आप हो सकता है किताब पढ़ने की स्पीड आपकी अच्छी हो, लेकिन आपको एग्जैक्टली समझ में नहीं आ रहा हो, तो आपकी एबिलिटी टू कॉम्प्रीहेंड अच्छी नहीं है। और एक और प्रॉब्लम आती है एक्यूरेसी की, आपको समझ में भी आ रहा है बट स्टिल समझने के बाद भी आप क्वेश्चन की एग्जैक्ट डिमांड आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हो। अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस आते हैं तो देखो अलग अलग क्वेश्चन की डिमांड अलग अलग होती है, तो सिंपली अंडरस्टैंडिंग के अलावा कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए ताकि आपकी एक्यूरेसी सही हो। तो इस तीनों चीज़ों का ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को मैं बना रहा हूं कि ये तीनों समस्याएं आपकी हैंडल हो सकें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब एक चीज़ समझना, देखो यार दो केसेज हैं प्राइमरीली, अपनी प्रॉब्लम को समझना इस सारी चीज़ों में। सबसे बड़ी जो एक प्रॉब्लम है वो होता है कि टाइम, हमारे पास टाइम कम लगता है। एक दूसरी बात आपको COMPREHENSION में इशू होता है, कॉम्प्रीहेंड, कॉम्प्रीहेंड, COMPREHENSION में आपको कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पाते, क्योंकि COMPREHENSION का मतलब ही होता है ना कि you are able to comprehend, you are able to understand. तो मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताऊंगा, बट पहले अपनी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करो। सॉल्यूशन से पहले अपनी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बोलते हो, सपोज आपकी शिकायत ये है कि मेरे को टाइम नहीं मिलता इसलिए मैं सही नहीं कर पाता, या फिर मैं COMPREHENSION नहीं कर पाता। तो आप बोलो time is not an issue, तो मेरी आपको सलाह है कोई एक COMPREHENSION उठाओ, दो चार पांच COMPREHENSION उठाओ, जितना टाइम देना है देना है, पूरा दिन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। सॉल्व करो क्वेश्चन और देखो जो तुमने सॉल्व किया वो सही किया है कि गलत किया है। अगर सही किया है तो इसका मतलब आपको COMPREHENSION में कॉम्प्रीहेंड करने में प्रॉब्लम नहीं है, आपको प्रॉब्लम है आपकी स्पीड में। कॉम्प्रीहेंडिंग के इश्यू है ही नहीं, टाइम का इश्यू है। तो आपका सॉल्यूशन क्या होगा? आप अपनी स्पीड बढ़ा लो। और ये चीज आपको तब पता चलेगी जब आप उसको कितना भी टाइम लेके आप सॉल्व करोगे। बट अगर बहुत सारा टाइम देने के बाद भी आपका आंसर गलत आ रहा है तो टाइम प्रॉब्लम नहीं है। इसका मतलब यह है कि जो आपकी प्रॉब्लम है it lies in your understanding of comprehension. एक एग्जाम्पल देख बताता हूँ। मेरा जो भांजा है वो क्लास इलेवेंथ में है। तो एक बार मेरे पास आया, बोला मामा मामा, मैंने बोला हाँ। तो बोला मैं पूरा द हिंदू पढ़ सकता हूँ। अच्छा, मेरी हालत ख़राब हो गई, मैं भी पूरा हिंदू नहीं पढ़ सकता। तो मैंने बोल दिया वाह। और फिर मैंने उससे पूछा कि अच्छा तुम पढ़ लेते हो तो पढ़ के दिखाओ। मुझे लगा फेंक रहा होगा, उसने पूरा पढ़ लिया मेरे सामने, बोल बोल के पढ़ लिया। तो मैंने बोला अच्छा बताओ क्या समझे इस, इस एडिटोरियल में क्या लिखा है, तो ब्लैंक हो गया। तो उसने बोला मामा मैंने कहा तो था मैं पढ़ सकता हूं, समझ सकता हूं, ऐसा नहीं बोला मैंने। समझ रहे हैं बात? तो बहुत सारे बच्चे पढ़ तो सकते हैं, समझ नहीं सकते। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, अपनी जो स्पीड बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, सडनली कोई नॉवेल उठा के पढ़ने लगेंगे। बहुत सारी जगह आपने सॉल्यूशन देखे होंगे कि नॉवेल पढ़ने लगो। ये सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली COMPREHENSION के जो क्वेश्चंस हैं आपको उसकी प्रॉब्लम को, मतलब उस चीज़ को समझना है, ऑथर क्या कहना चाह रहा है उसको समझना है, उसके बेसिस पे आपको क्वेश्चन करने हैं। Your task is to comprehend, to understand, and in case of UPSC आपको उसी लैंग्वेज में समझना है, उसी डायरेक्शन में समझना है, उसी सेंस में समझना है जिस समझ के अकॉर्डिंग ऑथर आपको समझाना चाहता है। तो आपका टास्क है पहले आइडेंटिफाई कीजिए कि आपकी प्रॉब्लम टाइम मैनेजमेंट की है कि COMPREHENSION मैनेजमेंट की है। ये आपका टास्क है। तो चाहे तो इस वीडियो को पॉज करके थोड़ी देर बाद आके देख लेना, बट अगर नहीं है तो इसको नोट कर लो पॉज करके और अपनी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने का जरूर सोचना, क्योंकि बिना प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किए सॉल्यूशन पर वर्क कैसे करोगे। अब इसके बाद once you understand your problem, और आपको ये बात मान लो समझ में आ गई कि कॉम्प्रीहेंडिंग की प्रॉब्लम है, तो प्रॉब्लम अगले, अगला चीज जो आता है वो होता है सॉल्यूशन। सॉल्यूशन क्या होना चाहिए? अब देखो यार, रीडिंग द नॉवेल, नॉवेल को पढ़ना सॉल्यूशन नहीं है। सेम वे सिर्फ एडिटोरियल पढ़ते रहना सॉल्यूशन नहीं है। मैं आप लोगों को अक्सर बोलता हूं न्यूज़पेपर पढ़िए, लेकिन सिर्फ पढ़ना सॉल्यूशन नहीं है। ये आपकी स्पीड बढ़ा देगा, लेकिन आपकी एबिलिटी टू कॉम्प्रीहेंड जरूरी नहीं है कि सुधार देगा।
तो क्योंकि जो पैसेज पूछेगा ना, यहाँ पे आपको इन बिटवीन द लाइंस पढ़ना है, आपको समझना है कि एग्जामिनर कहना क्या चाहता है और उसी सेंस में समझना है जिस सेंस में एग्जामिनर कहना चाहता है। आप क्या सोचते हैं मैटर नहीं करता। एग्जामिनर बोलता है कि आदमी हवा में तैरता है, समझ रहे मेरे शब्द, ध्यान दीजिएगा, आदमी हवा में तैरता है, जबकि हम तैरने की बात करें तो पानी की बात करते हैं, लेकिन एग्जामिनर बोला है आदमी हवा में तैरता है तो आपको मानना पड़ेगा कि आदमी हवा में तैरता है। एग्जामिनर बोलता है कि मछलियां लॉन्ग जंप में पार्टिसिपेट करती हैं, तो आपको मानना पड़ेगा मछलियां लॉन्ग जंप में पार्टिसिपेट करती हैं। आपको एग्जामिनर के अकॉर्डिंग सोचना पड़ेगा, ये COMPREHENSION की प्री कंडीशन है, ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल इन दोनों प्रॉब्लम का सॉल्यूशन के लिए मैं आपसे दो टेक्निक डिस्कस करूंगा। दो टेक्निक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, द टू निंजा टेक्निक, ठीक है, ये दो निंजाज हैं। तो दो टेक्निक मैं आपसे डिस्कस करूंगा जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी और आप COMPREHENSION हैंडल भी कर पाओगे। अभी आपके पास टाइम भी, और बिलीव मी पंद्रह बीस मिनट, पंद्रह बीस दिन आपको इस एक्सरसाइज को करना है। आपको मैं सही बता रहा हूं, आपकी स्पीड भी बढ़ेगी और कॉम्प्रिहेंडिंग एबिलिटी भी बढ़ेगी, ठीक है। थोड़ा टाइम लेकिन लगेगा यार, देखो एक दिन में नहीं होगा, पंद्रह बीस दिन तो मिनिमम करना पड़ेगा, उसके बाद ही इंप्रूवमेंट प्रॉपर आप देख पाओगे। लेकिन अगर आपने पंद्रह बीस दिन कर लिया तो आप अपने चीजों में ड्रेस्टिक चेंज पाओगे। टेक्निक नंबर वन की बात करते हैं। टेक्निक नंबर वन, एडिटोरियल पढ़िए, द हिंदू का, इंडियन एक्सप्रेस का, कोई भी न्यूज़पेपर। वैसे मैं द हिंदू प्रेफर करूंगा क्योंकि थोड़ी सी उसकी लैंग्वेज ना हल्की सी टिपिकल होती है, बट स्टिल कोई भी न्यूज़पेपर का एडिटोरियल पढ़िए। अब यहाँ पे ध्यान देना, तुम आपको करंट अफेयर्स नहीं पढ़ना है जो वो फ्रंट पेज पे होता है, क्योंकि current affairs is like a story, लेकिन एडिटोरियल में ओपिनियंस लिखी होती हैं और आपका जो COMPREHENSION यूपीएससी पूछता है वहां पे ओपिनियन बेस्ड ही होता है मोस्टली। तो you have to read editorial primarily the opinion, don't read the current affairs, ठीक है। इससे आपको की एबिलिटी टू अंडरस्टैंड सुलझेगी, ठीक है, क्योंकि वैसे भी COMPREHENSION में आपको ओपिनियन पढ़ने हैं। अब यहां पे एक दो चीजें करनी है कि सपोज ये एक एडिटोरियल था, आपने पढ़ लिया, ठीक है, पूरा पढ़ा। इसके बाद जब आपने पढ़ लिया तो वर्ड बाय वर्ड आपने पूरा अच्छे से पढ़ा। उसके बाद आपको क्या करना है, इसकी समरी अपनी लैंग्वेज में लिखनी है। You have to write the summary, अपनी लैंग्वेज में लिखनी है, ठीक है। You have to write it in your language, it's very important, ठीक। अपनी लैंग्वेज में आपको लिखनी है इन चीज़ों को। उसके बाद क्या करना है, एक घंटे रुक जाना है। एक घंटे बाद फिर इस COMPREHENSION को आना है और वापस इसकी समरी फिर से लिखनी है बिना पुरानी समरी देखे हुए। ज़्यादा नहीं है बट आपको ये काम करना है, कम से कम दो बार हर COMPREHENSION के साथ करना है। आप पाओगे 90% केसेस में इस बार जो आपने लिखा था ना, ये इससे कुछ ना कुछ डिफर ज़रूर होगा, क्योंकि आप इसको सेकेंड टाइम पढ़ रहे हो, सेकेंड टाइम सोच के पढ़ रहे हो, तो आपकी जो ओपिनियन है हल्की फुल्की सही, बट ये चेंज ज़रूर हुई होगी। स्लोली स्लोली आपको पढ़ना है और यहाँ पे देखो आपकी वोकेबलरी भी सुधरेगी, क्योंकि आपको समझने के लिए अगर किसी वर्ड की मीनिंग नहीं आ रही आप डिक्शनरी खोल सकते हो। डेली एक दो COMPREHENSION के साथ ये करिए और फिर एक दो घंटे बाद आइए दोबारा कीजिए, ठीक है। जितनी बार आप करेंगे आप पाएंगे कि आपकी अंडरस्टैंडिंग इंप्रूव हो रही है। दस पंद्रह दिन बाद आपको बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट अपने अंदर फील होगा, आपकी कॉम्प्रिहेंडिंग एबिलिटी अपने आप इंप्रूव होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आज तक हमने अपने माइंड को प्रैक्टिस के तर्ज पे डाला ही नहीं था, तो अभी आप प्रैक्टिस कर रहे होगे, ठीक है, पहली चीज़। और धीमे धीमे आपका टाइम भी सुधरेगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, अब पहले जब आपको जितना कॉम्प्रिहेंडिंग में दिक्कत हो रही थी अब आगे नहीं होगी। दूसरी जो टेक्निक है, ठीक है, ये सिंपल सा है, दो पैसेज डेली सॉल्व करो कोई भी किताब से, कैट की बुक उठा लो या किसी कोचिंग का जो मटेरियल हो वो उठा लो, बीस तीस मिनट डेली दो। गलतियां करो, कोई इशू नहीं है, बट गलती करने के बाद उसके जो सॉल्यूशन है उस पर दिमाग लगाओ कि मैंने क्यों गलती की, क्या गलती होगी, कहाँ से दिक्कत हो गई। तो वो जो सॉल्यूशन था ना, स्पेंड टाइम, अपनी गलतियों को पहचानो और कोशिश करो अगली बार वो गलती ना हो। अच्छा, कई बार होगा जब आप कर रहे होगे ना स्टार्टिंग में तो आपको दोनों ही क्वेश्चन गलत हो जाएंगे, सिर्फ दो क्वेश्चन करना है लेकिन दोनों ही क्वेश्चन गलत हो जाएंगे, कोई बात नहीं, but don't wait for perfection. Perfection का वेट मत करना। अगर ये दोनों चीज़ कर लेना, आपका टाइम वाला इशू भी हर खत्म हो जाएगा और कॉम्प्रिहेंडिंग वाला इशू भी खत्म हो जाएगा। बहुत डेफिनेट पॉजिटिव चेंजेस मिलेंगे आपको। और कोई बंदा बोलता है ना कि मैं आपको COMPREHENSION सिखा दूंगा, COMPREHENSION प्रॉपरली कोई सिखा नहीं सकता जब तक आप खुद से मेहनत नहीं करोगे। यार बारह पंद्रह साल से आप पढ़ते आ रहे हो इंग्लिश, अभी तक अगर आप COMPREHENSION नहीं कर पा रहे तो इसका सडनली कोई बंदा आएगा आपको बोलेगा दस दिन में मैं सिखा दूंगा, ऐसा नहीं होता। आपको पुश करना पड़ेगा अपने आप को उस चीज़ को समझने के लिए, ठीक है, ये चीज़। अब एक चीज़ समझना, यूपीएससी ने ड्रास्टिक चेंज लाया था। अब यहाँ, यहाँ से अब हम आते हैं असली मुद्दे पे। ये तो आप समझ गए, ये कुछ टेक्निक्स थी जो आपको अप्लाई करनी है। अब ये देखना, UPSC change the game in 2023। UPSC ने 2023 में गेम चेंज किया और लोगों की हवाइयाँ टाइट हो गई, क्योंकि 2022 तक CSAT के लिए इतना हल्ला आपने नहीं सुना होगा। 2023 में सडनली ऐसा क्या हुआ, मैं बताता हूँ क्या हुआ। पहला जो चेंज यूपीएससी ने किया, 2022 में मेनली वो थीम बेस्ड क्वेश्चन पूछ रहे थे जहां पे आंसर सीधे पैसेज में दिख जा रहा था। सो आपको एज्यूम नहीं करना था, एजम्पशंस नहीं करने थे, इन्फेरेंस नहीं करने थे, बहुत कम करने थे। आउट ऑफ 24 क्वेश्चन 2022 का मैं बता रहा हूं आपको, कंपैरिजन देखना, 2022 के 24 सवाल में से 18 जो सवाल थे वो सीधे थीम बेस्ड क्वेश्चन थे, और बाकी जो एक था वो इन्फेरेंस बेस्ड था, 4 एजम्पशंस पे थे और एक इंप्लीकेशन बेस्ड था। 2023 में <clears throat> इन्होंने ट्रेंड रिवर्स कर दिया। ये, ये है, ये देखें 2022 में क्रक्स बेस्ड या थीम बेस्ड सवाल 1 2 3 4 5 ये वाले इजीली हो जाते थे, और उसके अलावा मिसलेनियस, ये वाला सबसे आसान सेक्शन होता है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 1 2 3 12 13 14 31 32 42 43 52 63 73, ये क्वेश्चन नंबर थे। बेसिकली यहाँ पे क्या था कि पैसेज के बेसिस पे एग्जैक्ट जो इसमें स्टेटमेंट लिखा था उसके बेसिस पे मोर और लेस आपको आंसर करना था। तो यहाँ पे एजम्पशन हमें करना नहीं था, मोर और लेस आंसर जो थे वो पैसेज के अंदर इंप्लिसिट थे, तो हम उठा के बोल देते थे भैया इसका ये होगा, तो हमारी एक्यूरेसी हमें परेशान नहीं कर रही थी। और इन्फेरेंस, एजम्पशन और इंप्लीकेशन से टोटल कितने क्वेश्चन आए, 2 इधर और एजम्पशन से 5, तो टोटल ये 7 सवाल आए 2022 में। 24 में मतलब 2022 में 24 सवाल में जो 7 क्वेश्चन आए वो टफ थे, लेकिन बाकी आसान थे 17 सवाल, तो आपके चांसेस थे कि आप क्वालिफाई कर लेंगे। लेकिन 2023 में मैथमेटिक्स में तो हल्ला बोला ही, लेकिन यहाँ पे भी हल्ला बोल दिया। कैसे हल्ला बोला ये देखना, इंप्लीकेशन के कितने सवाल, 1 2 3 4 5, एजम्पशन के कितने सवाल, 1 2 3 4 5 6 7, इन्फ्रेंस के कितने सवाल, 1 2 3, तो टोटल 7 5 12 13 14 15, 27 सवाल जो पैसेज के आए उसमें से 15 सवाल टफ हो गए, इसलिए लोगों की हालत खराब हो गई। 50% से ज़्यादा सवाल टफ हो गए, तो उसमें एक्यूरेसी की प्रॉब्लम आ गई। और आपको ये भी पता है अगर आपने गलत कर दिया तो आपके मार्क्स नेगेटिव भी हो गए, इसलिए लोगों की हवाई अटाटे हो गए, वो लोग नहीं कर पाए। तो ये चीज़ हम समझेंगे, इन सारी चीज़ों पे इसलिए बात करेंगे। और इस चीज़ ने, क्योंकि देखो इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, मिसलेनियस और क्रक्स वाले सवाल में दिक्कत नहीं होती, प्रॉब्लम मेनली होती है इन्फेरेंस, एजम्पशन और इम्प्लीकेशन वाली चीज़ों में। तो मैं आपसे वो चीज़ें बात करूंगा। अब क्वेश्चंस किस टाइप से बनते हैं, कैसे होते हैं, और इन्फेरेंस क्या होता है, एजम्पशंस क्या होते हैं, इम्प्लीकेशन क्या होता है, इन सारी चीज़ों पे बात करेंगे, ठीक है। अब यूपीएससी में एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, यूपीएससी की एक आदत है, वो आपको सिमिलर ऑप्शन देता है और बोलता है इसमें से चूज करो, but at the same time वो मोस्ट एक्यूरेट नहीं होता। तो सिमिलैरिटी और एक्यूरेसी अलग-अलग चीजें हैं, तो आप you tend to lose the marks अगर आप समझ नहीं पाए कि मोर एक्यूरेट कौन सा है। आपको एक्यूरेट पे टिक करना है, सिमिलर पे टिक नहीं करना है। तो ये चीज़ हम समझेंगे इस वीडियो में, ये चीज़ हम डिस्कस करेंगे और हम ये भी सम-, समझेंगे कि किस अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस यूपीएससी पूछता है और क्या मोस्ट लॉजिकल वे होना चाहिए इन क्वेश्चंस को हैंडल करने के लिए। तो बट हम इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं एक एक्टिविटी करते हैं, लेट्स सी। ठीक है, तो ये हमारा एजेंडा है, what are the different type of questions, what is the most logical way to handle these questions. ठीक है, ये एक एक्टिविटी है आप लोगों के लिए। Hand that rocks the cradle rules the world. ये यूपीएससी का वैसे तो, uh, it's a philosophical essay, but ये बेसिकली मदर के लिए है कि भाई hand that rocks the cradle rules the world. ठीक है, तो अगर आप दो मिनट के लिए वीडियो को पॉज करके जैसा सोचो कि दिमाग में कि इसका आप स्ट्रक्चर क्या करते, अगर ये जो ऐसे होता, अगर आपको लिखना होता तो किस डायरेक्शन में आप लिखते, दो मिनट के लिए सोच के देखो। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं, खैर आप पॉज कर लीजिए। तो hand that rocks the cradle rules the world, तो कुछ आप जो भी दिमाग में आ रहा होगा ना, तो आपका स्ट्रक्चर कुछ कुछ ऐसा होगा। आप कोई इंट्रोडक्शन देना चाहोगे, आप कोई आर्ग्यूमेंट या प्रीमाइस दोगे, भैया मेरा आर्ग्यूमेंट क्या है, फेवर में है कि अगेंस्ट में है, उसके बेसिस पे आप आइडियाज अपने सप्लाई करोगे, idea supporting the idea, your argument against it. या तो आप सपोर्ट में लिख सोचोगे या तो उसके अगेंस्ट में लिखोगे। उसके बाद आप नॉर्मली इसके एग्जाम्पल्स लिखोगे इन सारे आइडियाज के, to make the person believe कि जो तुम लिख रहे हो तुम वही बात बोल भी रहे हो। होता है ना, एग्जाम्पल से अपनी बात को हम और क्लैरिफाई करना कर चाहते हैं। और उसके बाद what you do, you give the conclusion with a good touch, ताकि एग्जामिनर आपके साइड हो जाए। यही होता है जनरली, जनरली COMPREHENSION में यही एक नॉर्मली यही आपका स्ट्रक्चर होता है। सेम वे जो भी COMPREHENSION एग्जामिनर देता है जनरली, नॉट ऑलवेज, स्ट्रक्चर यही होता है। थोड़ा सा फर्क ये होता है कि या तो वो अपने आइडिया को सपोर्ट में डाला होगा तो दोनों साइड नहीं लिखेगा, एक ही साइड लिखेगा जनरली। क्यों? क्योंकि स्पेस कम है, छोटे से स्पेस में लिखना है आपको। तो जनरली यही होगा, इंट्रोडक्शन होगा, ऑथर का जो पॉइंट ऑफ व्यू होगा या प्रीमाइस होगा, आइडियाज जो उसकी बात को सपोर्ट कर रहे होंगे, अपोज कर रहे होंगे, कुछ एग्जाम्पल्स और कंक्लूजन, और सपोर्ट ही कर रहे होंगे बेसिकली वो सपोर्टिंग ही देगा। अपोज से आई मीन टू से कि वो दोनों साइड दिखाना चाहता है, बट उसमें ज़्यादा वो पढ़ेगा नहीं क्योंकि उसके पास टाइम ही नहीं है, मतलब उतना उसके पास स्पेस ही नहीं है। ठीक है, और इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ यार, वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट अगर कर सकते हो तो अभी कर दो, क्योंकि इससे हमें सपोर्ट बहुत मिलता है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब इस बात को हम समझते हैं। अब देखना, एक चीज समझना, जो मैंने आपको बताया इसका कोई ऐसा रूल तो नहीं है कि भाई ऐसे ही इंट्रोडक्शन लिखोगे, स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन होगा, कभी-कभी वो इंट्रोडक्शन और जो प्रीमाइस जो कहना चाह रहा है उसको एक साथ मर्ज कर देंगे, लेकिन आपको उसमें से एसेंशियल आर्गुमेंट पहचानना है। कोई ना कोई एसेंशियल आर्गुमेंट जरूर होगा जो ऑथर बताने की कोशिश कर रहा होगा, और उसके लिए एग्जाम्पल्स भी जनरली होंगे और डेफिनेटली कुछ ना कुछ कंक्लूड कर रहा होगा। अब यहां पे ध्यान रखना कि क्वेश्चन करते समय अपना बिलीफ सिस्टम साइड कर देना।
अगर ऑथर ने बोल दिया two plus two equal to five, तो मान लेना भैया two plus two equal to five. Brain नहीं लगाना है, अपना दिमाग लगाना ही नहीं है। देखो यार, नॉलेज के लिए ये पेपर नहीं है, तुम्हारी नॉलेज नहीं टेस्ट कर रहा है ये, जीएस है ना उसके लिए भाई। ये आपको टेस्ट कर रहा है कि आप ऑथर की बात को कॉम्प्रिहेंड कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे। सो अगर even if you are do not agree with the author, time being के लिए कंसिडर कर लो जो ऑथर बोल रहा है वही सत्य है। अगर ऑथर बोलता है पेड़ पे मछलियां उड़ रही थी, तो हाँ भाई उड़ रही होंगी, हमको क्या टेंशन है, उड़ने दो, हम क्या करेंगे पकड़ के। सो, आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी COMPREHENSION में अलग-अलग पार्ट्स में। अब ये देखो, ये COMPREHENSION है जो 2021 यूपीएससी से लिया गया है। 2 मिनट के लिए वीडियो को पॉज करके इस COMPREHENSION को पढ़ना, ठीक है। In our schools we teach our children that all that is not there to know about physics, maths and history and what you have, but do we teach them. अब देखो यहाँ पे समझना, ये पहले हम पढ़ लेते हैं, एक लाइन ये हो गई, but do we teach them, यहाँ पे ये सवाल पूछ रहा है about the bitter caste divides that plague the country, about the spectre of famine that stalks the large part of a land, about gender sensitivity, about the possibility of atheism as a choice, etcetera. Equally important, do we teach them? दो बार सवाल पूछ लिया, क्या हम उनको सिखा रहे हैं टू आस्क क्वेश्चंस, और do we teach them only to passively receive our wisdom? From the cocooned world of school, suddenly the adolescent find himself, herself in the unfettered world of university. He or she is swept in the turmoil of ideas and influences and ideologies. For someone who has been discouraged from asking questions and forming an opinion, this transition can be painful. तो बेसिकली ये घुमा फिरा के ये COMPREHENSION इतना कह रहा है जो ये 2021 में पूछा हुआ था कि भैया तुम स्कूल में गए, सब कुछ सही था, बट हम क्या उनको सोचना सिखा रहे हैं, इतना ही कह रहा है COMPREHENSION. अब ये देखो, जो ये ना बहुत सारे लोग यहाँ पर अटक जाता है, caste divide the plague that country, ये क-, किसके बारे में, कास्ट के बारे में। कुछ लोग बोलने लगते हैं फेमिन के बारे में है, कुछ लोग जेंडर सेंसिटिविटी के बारे में। ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, ये सब एग्जाम्पल्स हैं। ये COMPREHENSION बेसिकली ये बता रहा है कि क्या हम बंदे को सोचना सिखा रहे हैं, are we actually training him to question the things, ये आपको पहचानना पड़ेगा। और ये जब आप जैसे जैसे आप करोगे ना, जो बेसिक प्रीमाइस है आप समझने लगोगे। जिस द मोमेंट आप इस चीज़ को समझने लगोगे, there will be the maximum chances कि आप चीज़ों को सही कर पाओगे। अब इसके बेसिस पे ये देखो एक सवाल आया था, ठीक है। अब ठीक है, तो देखो यार लॉट्स ऑफ एग्जाम्पल्स है, ऑथर चीज़ों को बता रहा है, ठीक है, लेकिन मेन पोर्शन था कि do we teach them to ask questions, या फिर हम are we actually are we teaching them only to passively receive our wisdom. बाकी सारे बात सपोर्टिंग आर्गुमेंट है। तो यहाँ पे आपने देखा कि केवल एक की idea, this is the key idea, की आइडिया ये है इसका की आइडिया जिसके अराउंड ये पूरा पैसेज बिल्डअप है। कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो उसको सपोर्ट करें, like caste play divide that plague the country and all this, वो सारी बातें उसको सपोर्ट करने के लिए हैं। और बाकी कुछ आइडियाज हैं जो उसको सपोर्ट करें। तो एग्जामिनर यहाँ पे कास्ट या जेंडर के बारे में एक्सप्लेन करने में इंटरेस्टेड नहीं है, बट ये एक ही की आइडिया के बारे में इंटरेस्टेड है कि भैया हम उनको क्वेश्चनिंग करना सिखा रहे कि नहीं। अगर द मोमेंट आपने ये चीज़ पहचान ली, उसके बाद ये क्वेश्चन आपसे कभी गलत नहीं होगा। समझते हैं, which of the following best reflect the central idea. Central idea, it's kind of crux, it's kind of theme, ठीक है। School curriculum is not compatible with the exception, uh, expectation of children and parents. अब ये लिख दिया, ठीक है। अब एक चीज समझना, पहली बात तो इस पूरे पैसेज में कहीं पे भी पेरेंट्स और चिल्ड्रन के एक्सपेक्टेशन की बात ही नहीं की है, एक्सपेक्टेशन की बात नहीं हो रही है, उनकी क्या एक्सपेक्टेशन है हमें से मतलब नहीं है। तो पहली बात तो ये इसके बियॉन्ड द स्कोप है। Emphasis on the academic achievement does give time for the development of personality and skills. ये तो कुछ और ही कह रहा है, ये बात तो कहा ही नहीं गया कि भाई हम जो एकेडमिक अचीवमेंट पे, अ, मतलब एम्फेसाइज करने के चलते it does give them time for development of personality and skills, ऐसा कुछ कहीं नहीं रहा है। सी वाला आते हैं, preparing the children to be better citizen should be the responsibility of the education system. ये बहुत लोग के दिमाग में आ सकता है कि शायद ये हो जाए, तो फॉर द टाइम बीइंग इसे मार्क कर लो। लेकिन चौथा ऑप्शन भी देख लेते हैं, to be a better citizen the present world order demand societal and life coping skills in addition to academic content. अब ये societal and life coping skills कहां से आएंगी? ये आएंगे आपकी क्वेश्चनिंग से, और यही तो एग्जामिनर कह रहा है। तो इन दोनों में मेरे को चूज करना होगा। देखो दो तो हमारे सीधे काट दिए, इसमें मुझे डाउट था, बट अब मेरे को ये दिख गया कि दिस इज मोर एक्यूरेट, तो मैं बोल दूंगा भैया ये D is the best answer. ऐसे ही करना होता है क्वेश्चन। जो आपको लग रहा है ये तो हो ही नहीं सकता उसको काट दो। लाइक ये मेरे को लगा नहीं हो सकता, काट दिया। ये मान लो लगा मेरे को नहीं हो सकता, काट दिया। इन दोनों पे डाउट था तो लास्ट में इन दोनों में डिसीजन लूंगा, मेरे आंसर करने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे सही करने के। बट हम अक्सर क्या करते हैं ना, हम इस पे पड़े रहते हैं या हम इस पे पड़े रहते हैं कि यार उसी टाइम पे डिसीजन लेना है। नहीं, जो कट रहा है काटते चलो, उसके बाद आगे करते चलो, आपके एक्यूरेसी के चांसेस बढ़ेंगे। तो अब टाइप्स ऑफ क्वेश्चन जो यूपीएससी पूछता है, like main theme, crux, summary based question, 2023 से पहले ये इसके क्वेश्चन ज़्यादा पूछते थे। Inference based question, assumption, implication, 2023 में इसकी संख्या ज़्यादा बढ़ गई, इसलिए ज़्यादा परेशानी हुई। Miscellaneous question primarily based on the passage explicitly, ये तो सबसे आसान था, ये 2023 से पहले इसमें ज़्यादा क्वेश्चंस पूछते थे, इसलिए 1 और 5 टाइप के क्वेश्चन 2023 से पहले ज़्यादा पूछ रहे थे, इसलिए लोगों के सही हो जाता था, CSAT टेंशन नहीं था। अब इसलिए टेंशन है क्योंकि इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे, तो इस चीज़ को हम बहुत अच्छे से समझेंगे। लेकिन हम इन पांचों को ही समझ लेते हैं। और इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, लाइक कर देना यार, ठीक है, एंड अगर अच्छा लगेगा तो किसी फ्रेंड से शेयर भी कर लेना, ठीक है। एनीवेज, अब समझना, ये जो है टाइप वन के क्वेश्चंस, ठीक है। अब देखो मेन थीम, क्रक्स और ये सारी चीज़ें हैं ना, थोड़ा थोड़ा हम बेस पे बेसिक्स थोड़ा सा बात कर लेते हैं, थोड़ा सा डिफरेंस समझ लेते हैं, उसके बाद आते हैं। अब ये देखो मेन थीम, क्रक्स या समरी बेस्ड क्वेश्चंस जो होते हैं, ये कैसे क्वेश्चंस होते हैं। यहाँ पे बेसिकली आप ये एग्जामिनर ये जानना चाहता है कि क्या आप सेंट्रल आइडिया या मेन कॉन्सेप्ट आप समझ पाए हैं कि नहीं समझ पाए हैं। तो आपका जो प्राइमरी थीम है या जो एसेंशियल पॉइंट है जो आपके COMPREHENSION के, वो आपकी समझ में आया कि नहीं। जैसे क्वेश्चन पूछ दिया what is the main idea conveyed in this passage, क्या मेन आइडिया है, या फिर summarise the what in in summary what can you write about the author's argument in one sentence, ये ऐसे भी पूछ सकते हैं। इन्फरेंस बेस्ड सवाल क्या होते हैं, इन्फरेंस बेस्ड सॉल्यूशन बेसिकली आपको लॉजिकल डिडक्शन करना है based upon the information provided. तो एक पैसेज दिया होगा, इस पैसेज के बेसिस पे आप क्या इन्फर कर सकते हैं। In you have to read in between the lines, you have to understand the implied meaning actually, although implication मैंने अलग से लिखा है, बट इम्प्लीकेशन और इन्फेरेंस बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है और एट टाइम्स इस पर कोई डिफरेंस नहीं है कई कई जगह पे। मतलब क्वेश्चन करने के मुताबिक अगर देखें तो नॉर्मली मोर और लेस कोई डिफरेंस नहीं, अनलेस वो बहुत ही ज़्यादा माइन्यूट डिफरेंस में इंटरेस्टेड है। तो these are actually similar, inference कह लीजिए और इम्प्लीकेशन कह लीजिए, बट जो एग्जैक्ट डिफरेंस वो मैं आपसे डिस्कस कर लूंगा। बट अब इससे क्या कहा जाता है, जैसे based upon the given fact what conclusion can be drawn, क्या कंक्लूजन हम ड्रॉ कर सकते हैं, what can be inferred from the like let's say कि from the author's motivation from this passage, तो हम क्या इन्फर कर सकते हैं। तो इस टाइप से इसमें सवाल आता है। और किस टाइप से आता है मैं डिस्कस करूंगा। एजम्पशन में किस टाइप के सवाल आते हैं, एजम्पशन में क्या होता है, देखो पैसेज दे दिया, अब देखो पैसेज आया, इन्फरेंस आ गया यहाँ पे, लेकिन एजम्पशन इस पैसेज से पहले होता है। इस पैसेज को लिखने के लिए हमने कुछ एजम्पशन किए होंगे कि इस बेसिस पे यही सत्य है, इसके बेसिस पे हमने COMPREHENSION लिख दिया। Here you are asked to identify the implicit assumptions underlying the statement. ये एजम्पशंस आपके अनस्टेटेड बिलीफ्स हो सकती हैं, आइडियाज हो सकते हैं जो इस इंफॉर्मेशन को सपोर्ट कर रही हैं। Like what assumptions does the author rely on in making this argument. ये सारी चीजें मैं डिस्कस करूंगा। इंप्लीकेशन में क्या होता है, यू हैव टू, देखो एक सेंटेंस के चलते दूसरा एक लॉजिकल कंसिक्वेंस होता है या रिजल्ट होता है, तो इसमें आपको आइडेंटिफाई करना पड़ सकता है कि क्या सत्य होगा इंफॉर्मेशन के बेसिस पे, और ये सारी चीजें मैं आपसे एग्जाम्पल के बेसिस पे अभी डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो अलग-अलग क्वेश्चंस हैं, अलग-अलग टाइप की चीज़ें पूछते हो और मिसलेनियस वाली चीज़ों पे बेसिस पे questions primarily asked on the passage, और ये सारी चीज़ें मैं अब आपसे डिटेल में डिस्कस करूंगा, क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा तो आपको ज़्यादा से समझ में आएगा। अब देखो इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, ये चीज़ ज़्यादा समझ लेना।
Wait a second, right, ये देखो क्रक्स टाइप के क्वेश्चन में स्टेटमेंट क्या होता है, most logical and rational message conveyed by the author, crucial message conveyed by the author, crux reflects the crux of the passage, most logical and practical message conveyed, most likely reflect what author intends to say, most logical, rational and practical message. 2023 में यही वर्ड्स यूज हुए थे, ये सारे क्रक्स वाले क्वेश्चन थे। 2022 में best reflects the message of the author, reflects the crux, the passage is based upon the idea, best reflect the underlying tone, main idea of the passage. ये सारे इस टाइप के क्वेश्चंस पूछते हैं। 22 और 23 में जो सवाल आए थे। इन्फ्रेंस में what is the logical inference, most logical and rational inference. अब ये मोस्ट वोस्ट लगाने दो, कोई टेंशन नहीं है। इन्फ्रेंस का क्वेश्चन है, हाँ भैया इन्फ्रेंस का है, पैसेज के बेसिस पे देना है, वो सब लिखते रहते हैं। Most logical, rational and practical message conveyed, तो भैया तुम्हें मोस्ट करेक्ट ही चुनना है। तो ये जो देते हैं ना word most logical, rational, practical, ये सब आपको कंफ्यूज करने के लिए देते हैं, सबका मीनिंग घुमा फिरा के एक ही है। एजम्पशन में most rational assumption, assumption based upon the passage, या फिर ये पैसेज इस एजम्पशन पे लिखा गया। इंप्लीकेशन में which statement is implied by the passage, most rational and rational implication conveyed, most logical, rational and crucial message implied by the passage, most logical message implied, which statement best reflect the solution that are implied by the passage. यही सब आता है। ये सारे क्वेश्चन नंबर के साथ मैंने मेंशन कर रखा है, आप वीडियो को पॉज करके आप वो कर सकते हैं। और आगे मिसलेनियस में like most rational, practical and immediate action required, या एक्सप्रेसेस द अल्टीमेट गोल, या फिर स्टेटमेंट जो भी सीधे दिया होगा पैसेज में उसके बेसिस पे स्टेटमेंट वाइज आपको आंसर करना है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अभी इस पे आ जाइए। तो देखो मैंने ये आपको बता भी दिया, ठीक है। अब देखो इससे पहले कि लेकिन मैं आगे बढ़ूं इस कॉम्प-, इस चीज़ को समझने के लिए कुछ चीज़ समझ लेना थोड़ा सा। एक ऑप्शन को जज करने के लिए कुछ पैरामीटर्स हैं, आप इसे नोट कर लीजिए। इट शुड बी रिलेवेंट। पहली बात तो जो ऑप्शन अगर आप जज करोगे तो ये रिलेवेंट होना चाहिए। इट शुड बी रिलेवेंट, आपके अकॉर्डिंग नहीं, ऑथर के अकॉर्डिंग क्या रिलेवेंसी है, ठीक है। दूसरी बात, आपको एक्सट्रीम स्टेटमेंट अवॉइड करना है। जनरली एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स वैसे भी गलत होते हैं, तो जनरली आप हटा सकते हैं, but not always, it depends upon the passage. अगर टाइम कम है तो एक्सट्रीम स्टेटमेंट तो आप एलिमिनेट कर सकते हो। It should not focus upon the examples only, not only examples, केवल आपको एग्जाम्पल्स पे फोकस नहीं करना है। कुछ लोग गलती करते हैं, it should not focus on the examples only. Example को जैसे मैंने आपको बताया, example is the tool to justify the central idea, so don't be focused upon the example. आपको एग्जाम्पल पे फोकस होके नहीं करना है।
चौथी चीज, कुछ लोग ये गलती करते हैं कि अगर हमको एक सिमिलर स्टेटमेंट मिल गया पैसेज में और सेम स्टेटमेंट मिल गया COMPREHENSION के स्टेटमेंट, मतलब जो क्वेश्चंस पूछे हैं, तो हम बोल देते हैं यही सही होगा, ये गलत है। It should focus, it should not focus on some, but it should focus on whole of the passage. जो आपका आंसर होगा ना, it should focus on the whole of the passage generally, ठीक है। तो अगर स्टेटमेंट बात कर रहा है all fruits are good for health और ऑप्शन में दिया हुआ है orange is good for health, ठीक है, सो ये पार्ट आइडिया है, होल आइडिया नहीं है। ऑल्दो हो सकता है कि अगर इंप्लीकेशन पूछ ले और वही बेस्ट बनना तो आप कर सकते हो, but generally it should focus upon the whole part, not the half part. पांचवी चीज, it should not negate the idea of the author. अगर ऑथर बोल रहा है मछली उड़ती है तो उड़ती है, अगर वो बोल रहा है कि कॉकरोच से डेंगू होता है तो भैया होता है, हमको मतलब नहीं है कहां से करा रहा है, होता है तो होता है, ऑथर ने बोला है। छठ, छठी चीज, ईगो सिस्टम हटा देना, you don't have to make the assumptions yourself, examiner बोला वही मानने का है, ठीक है। अब आ जाते हैं हम इसके टाइप्स पे। मेन थीम, क्रक्स, समरी, इस ये क्वेश्चंस आए थे, ये मैंने आपसे बता भी दिया। ये इस तरह से यूपीएससी ने इन क्वेश्चंस को फ्रेम किया था, ठीक है। अब थीम, अब इसमें समझना कि अब ये वर्ड आ गए, तीन वर्ड्स आ गए, थीम, क्रक्स, समरी, इनके बीच का डिफरेंस समझ लेते हैं। थीम बोलता है कि what is this passage all about, what are all the points in the passage being argued. Example देख बताऊंगा। तो COMPREHENSION क्वेश्चंस में जो कि मेनली थीम बेस्ड होते हैं, आपसे पूछ सकता है कि identify the main idea of the passage, identify the central या क्रूशियल मैसेज या concepts in few sentence, recognise the author primary argument और पॉइंट ऑफ व्यू, और जो बेसिकली मैंने आपको एग्जांपल दिया था वो तो दिखाई था। Crux is the most basic point, ये बोल लिखा भी हो सकता है, नहीं भी लिखा हो सकता है। समरी, आप सारे आइडियाज़ की एक समरी, एक ग्रुपिंग कर देते हैं। मैं एक एग्जांपल वे में समझाता हूँ। देखो पहली बात तो इस सेंस समझ लो, थीम बेसिकली एक ब्रॉडर आइडिया बता रहा है, मैसेज बता रहा है। क्रक्स उसमें जो स्पेसिफिक पाइवोटल इंसिडेंट्स हैं उसको एक्सप्लेन करा, और समरी तो उसका कंडेंस्ड वर्जन है इंटायर टेक्स्ट का। एग्जाम्पल लेते हैं, थ्री इडियट्स मूवी देखिए। अब थ्री इडियट्स में जो मेन थीम है वो क्या है कि भैया कैसे सोसाइटी प्रेशर डालती है बच्चे पे और किस तरीके से वो प्रेशर उसको परेशान करता है, एंड how, मतलब what is the importance of pursuing, you can say, मतलब pursuing passion over blindly following the societal norms, यही तो बोला है। You should emphasize upon the holistic approach to education. लेकिन क्रक्स में आपको याद करना वो जो रैंचो नहीं था कि कहना क्या चाहते हो, आया याद वो सीन जब उसको क्लास से निकाल दिया था, वो कुछ ह्यूमरस इंसिडेंट्स हैं। तो क्रक्स बेसिकली उसको बताता है जो मेन मेन जो आपके जो इंसिडेंट्स हैं, ठीक है, उसको कॉमिकल मैनर में जो एक्सप्लेन किया हुआ है। समरी, भैया यह, आ, तीन दोस्तों की कहानी है, आए इसमें रैंचो का अनऑर्थोडॉक्स मेथड देखा, कैसे सीखता था, उसकी दोस्ती फरहान राजू के साथ, एटसेट्रा एटसेट्रा, पूरी स्टोरी लाइन के समरी यही होती है। तो in this case three idiots की अगर मैं बात करूंगा तो थीम एड्रेस कर रही होगी सोसाइटी और एजुकेशनल प्रेशर को। Crux is the humorous scene, जो ह्यूमरस सीन है जो कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम को चैलेंज कर रहा होगा, और जो समरी होगी वो पूरी स्टोरी लाइन को डिस्कस कर रही होगी। अब crux like theme based question आ जाए, और फॉर द टाइमिंग मैं बता दूं इस टाइप के क्वेश्चन है कि तीनों घुमा फिरा के लिए आपको ज़्यादा इसमें से डिफरेंस में नहीं पढ़ना है, घुमा फिरा के तीनों आपके लिए मोर और लेस एक ही हैं, मोर और लेस। तो जब भी थीम बेस्ड क्वेश्चन आए तो ये बस याद रखना, आपको पढ़ना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप हाईलाइट कर लीजिए, इंफॉर्मेशन को कोशिश कीजिए कि आप कंडेंस कर लीजिए या फिर टाइटल दे दीजिए, और उसके बाद अपना जो टाइटल या जो आपने इंफॉर्मेशन कंडेंस की उसको ऑप्शन से कंपेयर कीजिए। 95% केसेस में होगा कि आप सही करेंगे। लाइक आपने पैसेज पढ़ लिया, इसको एक लाइन में लिख दो यार कि आपके हिसाब से पैसेज किस चीज़ के बारे में, और कंपेयर करके देखो, 99% केसेस में आप सही करोगे। लेकिन इस चीज़ में ध्यान रखना कि आपको अपने से एजम्पशन नहीं बनाना है, unless asked. Things should be explicit और implicit, you have to read in between the lines. Example से समझते हैं, और अगर फिर भी नहीं बना पा रहे उसका वो, तो एटलीस्ट आप क्या करना, ऑप्शन से कम, हाँ, पैसेज बाबा कंपेयर कर लेना, तो भी आप सही पे पहुंच जाओगे। लाइक ये देखो, ये 2023 का सवाल है। The emission humans put into the atmosphere now will affect the climate in the middle of the century. मतलब ह्यूमन बींग्स जो एमिशन कर रहे हैं, it will affect the climate in the middle of the century, ठीक है, middle of the century like मान लो 2050 के आसपास एंड ऑनवर्ड्स। जो आज हम एमिशन करें वो बाद में असर करेगा। Technological change meanwhile could make the future transition away from the fossil fuels cheap, और it might not leave the world with a terrible choice between sharply reducing emission at huge cost और suffering through the effects of unabated warming. मतलब बेसिकली जो टेक्नोलॉजी में जो अगर हम चेंज लाएं, कुछ चेंजेज आ जाएं, तो हमारी जो चीज़ें हैं जो भी हैं वो आराम से चीज़ें मतलब हैंडल हो सकती हैं। तो technological change meanwhile could make a future transition away from the fossil fuel cheap, और it might not leaving the world with a terrible choice between sharply reducing emission at huge cost और suffering. Businesses that do not hedge against the threat of uncertain outcomes fail. The world cannot afford such recklessness and climate change. 2 मिनट के लिए आप इसको वीडियो को पॉज कर लीजिए, एक बार चीज़ों को समझिए और फिर हम इस पर डिस्कस करते हैं। तो पढ़ लिया इसे, ठीक है। अब इस पर थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि ये क्वेश्चन कहना क्या चाहता है, ठीक है। देखो पैसेज पढ़ के कुछ आइडिया मिला होगा आपको, कुछ पढ़ा आपने? देखो यार ये एक ही चीज़ कह रहा है कि क्लाइमेट चेंज बुरा है, टेक्नोलॉजिकल चेंज के चलते कुछ सोलेस ला सकते हैं, बस इतना ही कह रहा है, बट हम इस पर डिपेंड नहीं कर सकते, ठीक है। और world can not ignore the climate change, इतना ही तो कह रहा है। अब ऑप्शंस पढ़ना शुरू करते हैं। Which of the following statement best reflect the crucial message conveyed by the author of the passage. Business that cause emissions may need to close down और pay for the pollution in future. पहली बात तो पॉल्यूशन की पेमेंट की कहीं पे बातचीत नहीं की गई है। दूसरी बात, ये टोटल और टोटल यहाँ पे एक जगह पे आके अंश, आ, फिक्स, वो फिक्स हो गया, ये खाली बिजनेस पे आके सीमित हो गया और ये पार्ट आइडिया है, ये होल आइडिया की तरफ इंडिकेट भी नहीं कर रहा, तो ये तो नहीं होगा। The only solution is technological development related to the issues of climate change. अच्छा, इस पूरे स्टेटमेंट में पहली चीज समझना कि ये तो एक तो एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, तो एक्सट्रीम स्टेटमेंट मैंने बोला आपको वैसे भी नॉर्मली गलत होता है। पूरे स्टेटमेंट में कहीं पे लिखा है कि technological change is the only solution. It could, when it is written could, it is talking about the possibility, और यहां पे पॉसिबिलिटी की बात नहीं हो रही, यहां पे बोले सर्टेनिटी की बात हो रही, तो ये ऐसे ही कट जाएगा। Waiting to deal with carbon emission until technology improve is not a wise solution. Waiting to deal with carbon, uh, emission until technology improves is not a wise solution. ये इसके चांसेस मेरे को लग रहे हैं, हो सकता है, बट अभी मैं अगला ऑप्शन भी एक बार देख लेता हूं, फिर डिसाइड करूंगा। Since future technological change uncertain है, new industries should be based upon the renewable energy source. अब ये रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स के बारे में तो कहीं बोल ही नहीं रहा, तो ये अपने से ही कुछ भी मान रहा है। क्रक्स की बात हो रही है तो ये नहीं हो सकता, तो अल्टीमेटली ये हो जाएगा। इस तरह से जब आप कंपेयर करके करोगे तो आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी। यही चीज मैं आपको सिखाना चाहता हूं। आप क्या करते हो ना कि भाई काटते चले जाते हो, वो सोचते नहीं हो। यहां पे आके अगर मेरे को लग रहा है तो मेरे को यहां पे ये नहीं करना है कि मेरे को बोल देना ये सही है, मुझे उसको for the timing consideration में डालना कि ये सही हो सकता है, बट मैं दूसरे सही की पॉसिबिलिटी भी निकालूंगा और लास्ट में डिसाइड करूंगा कि कौन सा नहीं होगा, उसके बेसिस पे डिसाइड करूंगा कौन सा होगा। आपका आंसर हमेशा उससे सही होने के चांसेस होंगे। ठीक है, कुछ कुछ देखो, कुछ कुछ आइडिया सारे स्टेटमेंट्स में उठाए, it is they are the similar but they are not the accurate and it is talking about the crux. ठीक है, ये एक देखो 2023 का एक सवाल है, many people are not eating the right food. ये वीडियो पॉज करके आप पढ़ लेना आप। ठीक है, बहुत सारे लोग सही खाना नहीं खा रहे हैं। For some it is simply a decision to stick with the food they enjoy which is not too healthy. मतलब बहुत सारे लोग सही खाना नहीं खा रहे हैं और बहुत सारे लोग ऐसा खाना खा रहे हैं जो हेल्दी नहीं है। This is leading to increase in non communicable disease. Non communicable disease उस चीज़ के चलते बढ़ रहा है। गंदा खाना कर, घुमा फिरा के अभी तक यही बोला, बर्बाद खाना खा रहे हो भैया, उसके चलते नॉन कम्युनिकेबल डिजीज बढ़ रहा है। This is in turn leading to the major burden on our health care system. तो फूड गंदा खाया, उसके चलते नॉन कम्युनिकेबल डिजीज बढ़ा तो उसके चलते हमारे हेल्थ सिस्टम पे असर पड़ रहा है। That have the potential to derail the economic progress, और हेल्थ सिस्टम पे फर्क पड़ेगा तो इकोनॉमिक प्रोग्रेस पे फर्क पड़ जाएगा, जो कि which is essential for the poor to improve the lives, और ये हुआ तो पुअर की लाइफ खराब हो जाएगी। For others it is about limited access to nutritional food. अब देखो यहां तक एक आइडिया बोला और तुरंत बोल रहा है दूसरों के लिए it is again about the limited access to food. Again यहां पे फूड ला दिया कि अच्छा खाना आपको कुछ लोग के पास है लेकिन ये बर्बाद खाना खा रहे हैं, कुछ लोग के पास नहीं है और कुछ लोग के पास अच्छा खाना खाने का पैसा ही नहीं है। और a lack of affordability leading to monotonous diet, तो इनकी डाइट जो है वो मोनोटोनस है, that do not provide the daily nutrients for them to develop fully. Part of the reason nutrition is under threat worldwide is that our food systems are not properly responding to the nutritional needs. ठीक है, इसका एक रीजन ये हो सकता है कि हम, आ, ये जो प्रॉब्लम है कि हमारे जो food system they are not responding, हमारा जो फूड सिस्टम बना हुआ है, जो फूड का इकोसिस्टम है जो बना हुआ है, it is not responding properly to the nutritional need. तो ये घुमा फिरा के इसका ये बता रहा है कि ये प्रॉब्लम एक इस ये जो दोनों प्रॉब्लम्स है कहीं ना कहीं इससे लिंक है। Somewhere along the long road from farm to fork there are serious detours taking place. अब देखते हैं कि क्या ऑप्शन होना चाहिए। Which of the statement best reflect the crux of the passage? The statement of uni-, the scheme of universal basic, basic income should be implemented worldwide as a way of poverty alleviation. कहीं से कोई लिंक नहीं है, ठीक है, इसको काट देना, क्योंकि देखो जब तक आपको गेस वर्क करने के लिए नहीं बोल रहा है तो अपने से गेस नहीं करना है, हमको वही लेना है जो स्टेटमेंट बोल रहा है, हमें इस, इस पैसेज के अकॉर्डिंग चलना है। तो यूनिवर्सल बेसिक इनकम जैसा कुछ लिखा ही नहीं है, कुछ भी नहीं है, इसे सीधे काट देना। We must place food based nutrition at the centre of our policy debate. हमें फूड बेस्ड न्यूट्रिशन को अपने पॉलिसी डिबेट को सेंटर पर रखना चाहिए। मुझे नहीं पता है कि ये सही है कि नहीं, लेकिन थोड़ा सा लग तो रहा है कि ये शायद सही हो जाए। क्यों? क्योंकि हमारा सारा प्रॉब-, ये हम अगर फूड बेस्ड न्यूट्रिशन अपने पॉलिसी डिबेट के सेंटर पर रख देंगे तो देर आर चांसेस कि भैया समस्या कम होगी, सही खाना मिलेगा। बट अभी मुझे पता नहीं कि ये सही है कि नहीं है। तीसरा स्टेटमेंट लेकिन देखते हैं, nutritional status of food should be improved by creating appropriate genetically modified crop. ये अपने ही हवा में है, कहीं पे भी जीएम क्रॉप्स की बात नहीं है, ये सीधे कट जाएगा। Using modern food processing technology, we must fortify food items with, uh, required nutrient element. ठीक है, यहां पे भी फूड सिस्टम इंप्रूव हो सकता है, लेकिन अब मेरे को बी और डी में चुनना है, ज्यादा अप्रोप्रिएट कौन सा लग रहा है मेरे को। हल्का सा भी लॉजिक लगाएंगे ना आपको समझ में आ जाएगा कि ओवरऑल जो पैसेज है ये ही आइडिया है घुमा फिरा के कि हमें फूड बेस्ड न्यूट्रिशन को इसमें सुधार करने की जरूरत है, और वो तभी पॉसिबल है जब वो हमारे पॉलिसी डिबेट में डिस्कस होगा।
फोर्टिफाई करेंगे, वो एक लिमिटेड सॉल्यूशन है, एक साइड का सिंगल बेस सॉल्यूशन है। हो सकता है उनको एक्सेस ही ना मिले, हाफ आइडिया, पार्ट आइडिया। यही बेसिक चीज आपको समझनी है। So it is the most accurate reflection of the crux of the passage. ये passage it discusses issues with food consumption, accessibility, food consumption की बात हुई थी, एक्सेसिबिलिटी की बात हुई थी, and it also discuss the effect upon the health and the economic progress. तो इससे पता चलता है कि हमें फूड बेस्ड न्यूट्रिशन को अपने पॉलिसी डिबेट के सेंटर पे लाना है। ठीक है, अब ये चीज हो गई, अब आते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? इस तरह से अगर आप क्वेश्चन को करोगे ना तो आप दोस्त गलती नहीं करोगे, और नहीं करोगे तो गलतियों के चांसेस तो बढ़ जाएंगे। एजम्पशन, इंप्लीकेशन, देखो ये तीन जो हैं लोगों को परेशान करते हैं। फिलहाल for the time being actually मैं बताऊं, इन्फेरेंस और इंप्लीकेशन को तो आप एक ही मान के चला करो, है डिफरेंस, डिस्कस भी कर दूंगा, लेकिन घुमा फिरा के जो आप इन्फेरेंस में जो आप स्टेटमेंट जो आंसर लिखोगे ना वही इंप्लीकेशन में भी लिखोगे जो पैसेज में आएगा, तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। You can consider them as one. Assumption को लेकिन कंसिडर नहीं कर सकते, वन एक कंसिडर नहीं कर सकते। ठीक है, अब एक चीज़ समझना, देयर इज अ पैसेज, ये पैसेज आपको एक कंक्लूजन देता है कि भैया ये पैसेज ये कहना चाहता है। ठीक है, इस पैसेज पे आपको ये कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हो, डिस्कस करूंगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कंक्लूजन है। अब ये जो भी कंक्लूजन ड्रॉन होता है, इस कंक्लूजन के बेसिस पे हम चीज़ों को इन्फर करते हैं या फिर इंप्लाई करते हैं। इंप्लीकेशन, इन्फरेंस, पहले कंक्लूजन आता है फिर इन्फरेंस आता है। मतलब ये पैसेज दिया हुआ है, इतनी इंफॉर्मेशन दी है, इसके बेसिस पे हम क्या इन्फर कर सकते हैं, इसके चलते इस पैसेज के चलते क्या इंप्लीकेशन हो सकते हैं, क्या चीज हो सकती है। तो हमने एक पैसेज में मान लिया, दिस इज आवर प्रीमाइस, इसके बेसिस पे क्या सत्य है, अगला सत्य, नेक्स्ट फॉरवर्ड। लेकिन एजम्पशन क्या बोलता है, ये जो पैसेज लिखा गया है इससे ठीक पहले एक चीज आती है एजम्पशन। हम क्या चीज सत्य मान रहे हैं जिसके बेसिस पे हमने पैसेज लिखा है। तो assumption come before conclusion, inference and implication comes after the conclusion. Explain करूंगा और डिफरेंस एक्सप्लेन करूंगा आपको और अच्छे से समझ में आएगा, समझ लेते हैं। अब फिलहाल हम इन्फरेंस बेस्ड क्वेश्चंस पे डिस्कस कर रहे थे, तो these questions require you to draw conclusion और make logical deductions based upon the information provided. तो एक्सप्लिसिट वे में तो नहीं लिखा होगा, जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड होगी उसमें से आपको इन बिटवीन द लाइंस पढ़नी है, चीज़ों की मीनिंग समझनी है, और इस तरह से क्वेश्चंस पूछते हैं based upon the given facts, what conclusion can be drawn, what can be inferred about the characters motivation from the dialogue. और जो मैंने आपको डिस्कस दिखाया था जो स्टेटमेंट था, अगर नहीं समझ में आया तो आप पिछला वादा देख लेना किस तरीके से वो लोग क्वेश्चन फ्रेम करते हैं। अब इन्फ्रेंस में कंक्लूजन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कंक्लूजन क्या होता है? Conclusion is a position, opinion या जजमेंट जो आप रीच करते हैं after considering the given fact. ये गिवन फैक्ट्स हैं पैसेज के, इसके बेसिस पे मेरा कंक्लूजन ये है।
ठीक है, तो conclusion is the author judgement about what when he consider the entire fact. Author का क्या जजमेंट है on the basis of the entire fact. भाई पूरा फैक्ट दे दिया, हमने पूरा पैसेज पढ़ लिया, इसके सारे फैक्ट्स को कंसीडर करने के बाद मैं बोलता हूँ मेरा कंक्लूजन ये है। सो यूजुअली आपको कंक्लूजन नॉर्मली एंड में मिलेगा, जरूरी नहीं है बट नॉर्मली एंड में मिलेगा। कुछ कीवर्ड जैसे conclude that, content that, author wants to content that, author believes that, author clearly states that, therefore, thus, etcetera, इस टाइप के वर्ड्स के साथ ये होता है। उसके बाद आता, आता है इन्फरेंस। दिस कंक्लूजन के बाद inference, implication. And what is inference? Inference is passage plus the reader's understanding. Passage में जो चीजें हैं, जो कंक्लूजन आया, उसके बाद आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है। तो inference is based upon the evidence given in the passage. समझना, inference is based upon the evidence और the information supplied in the passage. Mistake जो आप करते हो ना, आप अपना एजम्पशन बना लेते हो, अपनी चीजों मान लेते हो, अपना एविडेंस लगा देते हो। Infer on the basis of what the author is saying, ये इंपॉर्टेंट है। सो, कोई गेसवर्क नहीं करना है, it is based upon the facts और evidence given in the passage. ठीक है, ये चीज समझना। और ये कुछ इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन जरूर रखना। It is based upon the facts in the passage even though it go, go against the popular idea. ठीक है, मतलब कि सीधा सीधा सा है, जैसे कि भैया अगर बोलता है कि, लाइक अगर पैसेज में लिख रखा है कि भाई आदमी जो है वो पानी के अंदर तैर रहा है, तो इसका इन्फ्रेंस ये भी हो सकता है कि हो, शायद हो सकता है आपके पास एक गिल्स हो, you might have the gills like the fish, it can be possible, या फिर कोई ना कोई सिस्टम जरूर होगा जिसमें आप सांस ले रहे होगे। It is the inference that can be drawn कि आप पानी में सांस ले रहे हो, लेकिन वो पॉपुलर आइडिया से अलग है। लेकिन पैसेज में बोल रहा है तुम पानी में तैर रहे हो और तुम पानी में सांस भी ले रहे हो, तो हो सकता है तुम्हारे पास मछली जैसी गिल्स होंगी। इन्फ्रेंस में कोई गेस वर्क नहीं होता, एजम्पशन में होता है, इन्फ्रेंस में कोई गेस वर्क नहीं होता। और your understanding must be based upon the facts और एविडेंस और ओपिनियन इन द पैसेज। ठीक है, अब एक चीज ध्यान रखना, कुछ चीजें यहां पे आप समझ लेना। ठीक है, कुछ differences. Conclusion, conclusion is always given by the author, explicit होगा, सामने होगा। Inference is deduced by the author, implicit होगा, इन बिटवीन द लाइंस लिखा होगा, कंक्लूजन नॉर्मली सामने लिखा होगा। Assumption is the basis of the conclusion, तो preconceived notion of the author है, आपका नहीं है। तो inference comes after the conclusion, तो हम बोल सकते हैं assumption comes before, then comes the conclusion and then comes the inference और द इम्प्लीकेशन। ठीक है, अब अप्रोच क्या होगा सॉल्व करने का? Approach to solve the inference based question, passage पढ़िए, पॉइंट्स, फैक्ट्स, एविडेंस समझिए जो ऑथर बताने की कोशिश कर रहा है, उस पर एक कंक्लूजन अपना ड्रॉ कर लीजिए, and the choose the option which matches closest to the point.
क्लोजेस्ट, आपको मोस्ट एक्यूरेट आंसर देना है। हो सकता है बाकी आंसर भी सही हो, लेकिन उसमें से ज़्यादा सही कौन है उसी में हम इंटरेस्टेड है, तो वही क्वेश्चन करना है। ठीक है, एग्जाम्पल से समझते हैं। 2023 का ये पैसेज है। Good corporate governance structures, good corporate governance structures, ठीक है, encourages companies to provide accountability and control. मतलब अच्छा कॉर्पोरेट गवर्नेंस स्ट्रक्चर हुआ तो ये कंपनी को इंकरेज करता है कि अकाउंटेबिलिटी और कंट्रोल को प्रोवाइड करें। Fundamental reason why corporate governance has moved on to the economic and political agenda worldwide has been the rapid growth in the international capital market. Effective corporate governance enhances access to external financing by firms, leading to greater investment, higher growth and employment. Investors look to place their funds where the standard of disclosure of timely and accurate financial reporting and of equal treatment of all stockholders are met. तो घुमा फिरा के ये पैसेज इतना सा बात कह रहा है, इतनी सी बात कह रहा है कि गुड कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर, गुड ये अच्छी चीज़ है, गुड कॉर्पोरेट गवर्नेंस स्ट्रक्चर ये अच्छी चीज़ है जिसके चलते सभी सपोर्ट करेंगे तुमको, इतना ही तो कह रहा है। कंक्लूजन तो यही है। अब इसके बेसिस पे पूछ रहा है कि what which of the following statement bet best reflects the logical inference from the passage. ठीक है, बोलते बोलते थक गया, पानी पी लेता हूँ, थोड़ी देर और लगेगी, वीडियो खत्म हो जाएगा। ठीक है, it is an important agenda of the country around the world to ensure access to good external financing. ये पार्ट आइडिया है पहली बात, और एग्जैक्टली ऐसा कुछ लिखा नहीं, इट इज अ सेकेंडरी या फिर इनडायरेक्ट आर्ग्यूमेंट है। गुड कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर के बारे में इसमें नहीं लिखा है, ठीक है, आधा अधूरा लिखा है जो भी लिखा है, तो ये तो नहीं होगा। Good corporate governance improves the credibility of the firms, firms की क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी तो सब लोग सपोर्ट करेंगे, तो ये सेंट्रल आइडिया की तरफ रिफ्लेक्ट तो कर रहा है, तो मैं इसको कंसिडरेशन में रखता हूँ, शायद ये हो, बट अभी I am not making the decision, decision last में लूंगा। International capital market ensures that firms maintain good corporate governance. अब यहाँ पे देखिए इंटरनेशनल कैपिटल मार्केट इंश्योर करता है, ये अपोजिट लिखा हुआ है। वहां पे क्या लिखा हुआ है कि गुड कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर के चलते चीजें हो रही है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि वो उसको कर रहा है, तो it is at best you can show it is the supporting argument, लेकिन it is not the primary argument. ये भी एक फिक्स जगह पे आके रुक जाएगा, तो इससे बेटर तो नहीं है, तो मैं इसको काट दूंगा। Good corporate governance paves the way for robust supply chains, ये एग्जैक्टली कहीं पे लिखा ही नहीं है सप्लाई चेन के बारे में, इसने बोला है भैया गुड कॉर्पोरेट गवर्नेंस स्ट्रक्चर होना चाहिए। तो अगर मेरे को चूज करना होगा इस पैसेज के बेसिस पे, good corporate governance structure improve the credibility of the firms, firms की क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट भी आएगा, लोग भी सपोर्ट करेंगे, सब कुछ अच्छा होगा, लोग वहां पे इन्वेस्टमेंट भी करना चाहेंगे, तो इसलिए मैं बी ऑप्शन चूज करूंगा जो इसका उत्तर था। सिंपल है।
सारी चीज़ का ध्यान रखते हुए हम इसका एक कंक्लूजन बनाया कि भैया गुड कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर होना चाहिए, इससे फर्म की क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी और चीज़ें हो जाएंगी, इसलिए हम बी लेंगे। ठीक है, अगला सवाल देख लेते हैं। ये भी 2023 का सवाल है। अभी ये क्वेश्चन में बहुत सारे बच्चे गलती करके चल आ, आ गए थे, इसलिए गलत हो गया, लेकिन अब आई होप आप नहीं करेंगे, आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। एलिफेंट्स आर लैंडस्केप आर्किटेक्ट, ठीक, creating clearance in the forest, preventing overgrowth of certain plant species and allowing space for the regeneration of others, which in turn provides sustenance to other herbivorous animals. तो अभी तक मेरे को एक चीज़ समझ में आया कि जो एलिफेंट्स होते हैं बहुत बड़े ही इंपॉर्टेंट आदमी हैं, आदमी नहीं है मतलब हाथी आदमी कैसे हो सकता है, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट जानवर हैं और ये बहुत अच्छे अच्छे रोल्स प्ले करते हैं, मतलब they are kind of keystone species type के लोग हैं जो आसपास की चीज़ों में क्या चेंज हो जाएंगे उसमें उनका बहुत बड़ा रोल है। Elephants eat plants, fruits and seeds, propagating the seeds where they, uh, defecate in other places as they travel. Elephant dung provide nourishment to plants and animals and acts as a breeding ground for insect. In times of drought, they access water by digging holes which benefit other wildlife. तो घुमा फिरा के बस इतना कह रहा है कि एलिफेंट से सभी को फायदा हो रहा है और नेचर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मुद्दे की बात यही तो कह रहा है। अब देखते हैं which is the most logical and rational. अरे ये सब वर्ड देखो ना, इसको मारो गोली, मुद्दे पे आ जाओ कि क्या इन्फर करना है। ये हम अल्टीमेटली मोस्ट लॉजिकल और रैशनल ही तो लेंगे, गधा बना रहे हो हमको, बनाते हैं सब, लेकिन बनना नहीं है। The home range of elephant need to be a vast area of rich biodiversity. ऐसी बात, ये देखो ये इधर उधर घुमा फिरा के बात की, सही लग तो रहा है लेकिन ये होम रेंज की ज़्यादा कुछ बात नहीं किया, बोल रहा है कहीं पे भी घूमता है, तो ये तो नहीं। Elephant are the keystone species and they benefit the biodiversity, ये तो पैसेज डेफिनेटली कह रहा है, यही बात मैंने आपसे बात करते करते कही थी, तो ये हो सकता है, मैंने अभी ये नहीं बोला कि यही होगा, बट ये पॉसिबिलिटी है कि ये हो सकता है। Rich biodiversity can not be maintained in the forest without the presence of elephant. अब ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो गया कि एलिफेंट के अलावा ये चीज हो ही नहीं सकती रिच बायोडाइवर्सिटी, और मैंने आपसे बोला था एक्सट्रीम स्टेटमेंट हमेशा जनरली गलत होते हैं, और ये, ये तो बता रहा है कि एलिफेंट इज इंपॉर्टेंट, बट ये नहीं कह रहा कि elephant is the only important animal, इसलिए ये गलत हो जाएगा। Elephant are capable of regenerating forest with species as per their requirement. They are capable of regenerating forest with species as per their requirement. अब कुछ कुछ स्टेटमेंट इसको सपोर्ट तो कर रहे हैं, लेकिन अगर मेरे को चूज करना होगा बी और डी में तो मैं किसको चुनूंगा? ज्यादा सही जो सारे स्टेटमेंट जो क्रक्स को जो के इसेंस के बेसिस पे इन्फर किया जा सकता है वो यही बोला एलिफेंट की स्टोन स्पेसीज है और बायोडाइवर्सिटी को हेल्प कर रहा है, इसलिए बी सही होगा, इसलिए ये होगा। मोस्ट आइडियाज सारा पैसेज के बारे में जो बता रहा है, एक सिंगुलर आइडिया को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, इंप्लीकेशन या इन्फरेंस में यही चीज़ का हमें ध्यान रखना है बस। ठीक है, अगला आते हैं एजम्पशन को समझते हैं। ठीक है, एजम्पशंस क्या होते हैं? Assumptions are the unstated concept on which the conclusion is based upon. मतलब आपका जो पैसेज है उसके बेसिस पे एजम्पशन ड्रॉ करता है। ये पैसेज है, उसके, उस पैसेज को लिखा गया होगा किसी एजम्पशन के बेसिस पे, इसी पैसेज का जो कंक्लूजन होगा इसी बेसिस पे लिख-, आपका आया होगा इन्फरेंस। तो it is the unstated concept on which the conclusion is based upon, they are the unstated premise on which the conclusion is based upon. ठीक है, तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है एजम्पशंस में। पहली चीज़, ये कंक्लूजन से पहले आते हैं। ठीक है, author uses this assumption to form the passage. Author passage को बनाने के लिए इन एजम्पशंस को यूज करता है एंड इस एजम्पशन को दिमाग में रखता है जब स्टेटमेंट को फ-, जो पैसेज है ना फॉर्मुलेट कर रहा होगा। इसका सीधा सा मतलब है कि मैं जो भी एजम्पशन लूंगा वो उस पूरे पैसेज को सपोर्ट कर रहा होगा, उसके अगेंस्ट में नहीं जा रहा होगा, उसको निगेट नहीं कर रहा होगा, क्योंकि उसी को मानते हुए पैसेज बनाया गया। It may indicate the belief system of the author, definitely belief system he indicate करेगा। Do not do assumption based upon your preconceived notion. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने बेसिस पे तो मानना ही नहीं एजम्पशन, जो ऑथर ने बोला वही सत्य है। The assumption from the passage can differ from what you really believe in. Unlike inference you are allowed to do some guess work. आप कुछ गेस वर्क कर सकते हैं, दो ऑल दिस गेसेस, सारे गेसेस सही ना हो, बट आप कुछ गेस वर्क कर सकते हैं। इन्फरेंस में आप गेस वर्क नहीं कर सकते, यहाँ पे आप गेस वर्क कर सकते हैं। आपकी बाउंड्री है, it should be relevant to the passage and not contrary. तो आप इस तरह से भी सोच सकते हैं कि अगर मैंने ये एज्यूम किया, will it lead to the support the passage statement. मतलब अगर मैंने ये एज्यूम कर लिया तो क्या ये मेरे स्टेटमेंट, मेरे जो चीज़ें हैं उसको सपोर्ट करेगा। ठीक है, जैसे कि अगर पैसेज एज्यूम कर रहा है कि आदमी जो है वो पानी में सांस ले लेता है, तो ऑथर एज्यूम कर रहा होगा शायद कि भैया तुम मछली जैसे हो जिसके तुम्हारे गिल्स हैं और जिसके चलते तुम सांस ले पा रहे हो, माइट बी। तो आप बैकवर्ड ट्रैक करते हो, इन्फ्रेंस में आप फॉरवर्ड मूव करते हो। अब मान लो जैसे कि let's say you have a statement कि रोहन के अच्छे मार्क्स आए यूपीएससी के मेंस के सब्जेक्ट में, तो हम क्या एज्यूम कर सकते हैं? हो सकता है उसकी गुड आंसर राइटिंग स्किल्स हो, तभी हम एज्यूम कर तो सकते हैं ना, या फिर वो हार्ड वर्किंग और सीरियस कैंडिडेट हो। तो अप्रोच क्या है, पहले आप अपना कंक्लूजन पढ़ेंगे, मतलब पैसेज के बेसिस पे अपना कंक्लूजन बनाएंगे और वो ऑप्शन चूज करेंगे जो कंक्लूजन को सपोर्ट करता है and it does not run contrary to it. Example समझते हैं, ये देख लीजिए, ये है 2023 का सवाल, ठीक है, और बहुत सारे लोग परेशान होते, हुए थे बट अब नहीं हो गया। In India the segregation of municipal, the segregation of municipal waste at source is rare. तो यहाँ पे सेग्रीगेशन ऑफ म्युनिसिपल वेस्ट की बात हो रही है और ये रेयर है। Recycling is mostly with the informal sector, मतलब जो भी रिसाइकलिंग है मोस्टली इनफॉर्मल सेक्टर की है, तो मतलब फॉर्मल सेक्टर का भी थोड़ा बहुत रोल है। More than 3/4 of the municipal budget goes into the collection and transportation, which levies very little for the processing, resource recovery and disposal.
Where does waste to energy fit in all this? Ideally, it fits into the chain after segregation between wet waste and the rest, rest, collection, recycling, and before getting to the landfill. Which technology is more, uh, most appropriate in converting waste to energy depends upon what is in the waste, that is biodegradable versus non-biodegradable component and its calorific value. The biodegradable con- component of India's municipal solid waste is little over 50% and biomethane offers a major solution for processing it. तो आप इसे एक बार देख लीजिए, उसके बाद फिर हम इस पर डिस्कस करते हैं। दो मिनट वीडियो को पॉज कीजिए, इसे देखिए एक बार, ठीक है। अब देखना, अब इस पैसेज के बेसिस पे ये एजम्पशंस किए गए हैं। Collection, processing and segregation of municipal waste should be with the government agencies. अब देखो कलेक्शन की बात कहाँ पे हो रही है, सेग्रीगेशन, प्रोसेसिंग और सेग्रीगेशन की बात कर लेते हैं। It is rare, recycling at is mostly with the informal sector. इस पूरे स्टेटमेंट में जब मैंने पढ़ा, ठीक है, ideally it fits into the chain after segregation, collection and recycling before getting to the landfill. यहाँ पे ये वर्ड तो आया, लेकिन ये कहीं पे नहीं कह रहा है कि it should be with the government agencies या प्राइवेट एजेंसीज के साथ। In fact if you will see, more than three-fourths of the municipal budget goes into the collectible and transportation, which leaves very little for processing, resource recovery and disposal. ये चीज़ें बताए कि you are already in the stress, government sector तो ऑलरेडी स्ट्रेस में है, तो हम ये बात तो ये वैसे भी नहीं बोलेंगे। तो ये इसके कॉन्ट्रेरी रन कर रहा है, तो ये घुमा फिरा कर पहली बात अपने से ये कुछ बोला ही नहीं है ऐसा कुछ, तो ये नहीं होगा। दूसरी चीज़, resource recovery and recycling require technological input that can be best handled by private sector. तो यहाँ पे देखो यार, मेनली ये किसी एफिस-, कि कौन सा सेक्टर एफिशिएंट है इसके बारे में बात नहीं कर रहा है। ये बेसिकली ये बता रहा है कि म्युनिसिपल वेस्ट का जो सेग्रीगेशन है ये रेयर है, recycling is mostly informal sector के साथ होता है। ये सारी चीज़ें ब्ला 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 बातें तो कर रहा है, लेकिन ये कहीं पे भी नहीं बोल रहा it can be best handled by the private sector. तो हम बोलेंगे इसका आंसर होगा D, neither one nor two. इसी तरीके से आपको हमेशा अपना एजम्पशन इस हिसाब पे लेना है कि वो पैसेज को सपोर्ट करता हो, ना कि अपोज करता हो। एक और देखते हैं। There is a claim that organic farming, farming जो है it is inherently safer and healthier. एक क्लेम है कि organic farming is inherently safer and healthier. The reality is that because the organic farming industry is still young, तो ये यहाँ तक दिमाग में ये आ गया कि भैया बुराई करने वाले हो तुम, जिस जो टोन है ऑथर की वो ये बता रही कि तुम बुराई करने वाले हो। And it is not well regulated in India. Farmers and consumers alike are not only confused about what products are best for them.
But sometimes they use products in ways that could harm them as well. For example, since, अब देखो ये कह रहा है कि उनको ये पता ही नहीं कि उनके लिए क्या प्रोडक्ट बेस्ट है, और कभी-कभी प्रोडक्ट इस तरह से यूज करते हैं कि उनको हार्म भी कर सकता है। For example, since organic fertilizers are difficult to obtain on a large scale in India, farmers often use farm yard manure which may contain toxic chemicals and heavy metals. Certain plant sprays such as dhatura, flower and leaf sprays have an element called atropine. If it is not applied in the right dose, it can act on the nervous system of the consumer. Unfortunately, how much and when to use it are not well researched and unregulated idea. तो बेसिकली ये पैसेज ये कह रहा है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में जो हम पूरी सपोर्ट करते हैं ना, ऐसा जरूरी नहीं है, सही तरीके से यूज करोगे तो हेल्पफुल है, नहीं तो बेकार है, और हमें ज़्यादा नॉलेज है ही नहीं। ठीक है, अब आते हैं हमने क्या एजम्पशन बनाए थे। Organic farming is inherently unsafe for both farmer and consumers, ये स्टेटमेंट लिखा हुआ है। अब ये ऐसा नहीं है, ये क्या कह रहा है, it is still young and not regulated, they are not confuse, they are confuse about which product are best for them. तो अगर हमें पता चल जाए कि हमारा कौन सा प्रोडक्ट हमारे लिए बेस्ट है तो हमारे लिए वो अनसेफ नहीं होगा। तो ये स्टेटमेंट इससे कंट्रेरी है, ये एजम्पशन इससे कंट्रेरी है, तो ये इसलिए नहीं होगा। Farmers and consumers need to be educated about eco friendly food. Farmers और कंज्यूमर्स को इको फ्रेंडली फूड के बारे में एजुकेट करना चाहिए। क्यों? ताकि they should know which products are best suited for them. Farmers and consumers alike are not only confuse about what products are best for them. अगर हम कंफ्यूज हैं तो हम क्या करेंगे, हम उनको एजुकेट ही तो करेंगे। But sometimes use products in way that could not harm that could harm them as well. तो अगर हमें एजुकेट कर दे तो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाए। तो इसकी तरफ ये इंडिकेट तो कर रहा है, तो इसकी पॉसिबिलिटी लग रही है और ये इसका सही उत्तर भी है, ये हो जाएगा इसलिए टू ओनली। क्योंकि ये जो वर्डिंग्स है ना इसकी देखना, मतलब this assumption closely aligns with the content of the passage. Passage discuss कर रहा है कंफ्यूजन फार्मर्स और कंज्यूमर्स के बीच में due to lack of regulation research, और उनको पता ही नहीं कि उनके लिए कौन सा जो, अ, प्रोडक्ट है वो बेस्ट है, तो वो चीज़ हम कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं, सीधी सी बात है एजुकेट करके। तो ये चीज़ है, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा बी, टू ओनली। अब आते हैं इम्प्लीकेशन पे। इम्प्लीकेशन क्या होता है? Implication refers to the hidden और suggested meaning, hidden or suggested meaning of the text beyond its explicit content. It involves understanding the consequence, inference or suggestions that are indirectly conveyed by the word used in the content. Or you can say implications are the hints that the author provides throughout the passage. ठीक है, तो घुमा फिरा के देखो, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, आपके लिए इन्फेरेंस और इम्प्लीकेशन क्योंकि दोनों बहुत ही क्लोजली रिलेटेड है, तो उसको ज़्यादा मतलब नहीं, वो ये नहीं बोलेगा कि इसका इम्प्लीकेशन क्या होगा, इसका इन्फेरेंस क्या होगा, एक ही स्टेटमेंट यूज करेगा। तो दोनों में घुमा फिरा के तुम एक ही उत्तर तक पहुंचोगे।
ठीक है, बट डिफरेंस अगर समझना चाहते हैं तो ये समझ लीजिए डिफरेंस क्या है। Inference refers to the process of reasoning और deriving logical conclusion based upon the evidence, observation and premise. It involves drawing a conclusion from the known और assumed information through logical reasoning. और इंप्लीकेशन में क्या होता है, it is the relationship between statement, जहां पे एक statement, one statement leads to the other. But घुमा फिरा के इन्फ्रेंस में भी तो हम यही कर रहे हैं, पैसेज के बाद क्या अगला स्टेटमेंट होगा वही तो हम बोल रहे हैं। तो ये है, मतलब one statement leading to other is the implication. So it denote that if a particular statement is true then another related statement will be true, if then statement type की चीज है। In short, you can say inference is the process of reaching a conclusion, while implication is more about logical consequence or relationship between proposition or ideas. But ये टेक्निकल हो जाएगा, कोई ज़्यादा मतलब नहीं है। आप पाओगे, अभी मैं आपको एग्जाम्पल से भी दिखाता हूँ कि इन्फरेंस और इम्प्लीकेशन में आप आंसर एक ही करोगे, अलग नहीं करोगे, तो इसलिए इतना टेंशन ही नहीं लेना है। हाँ भैया हमारे लिए दोनों एक ही है, वो सोच के चलो, ठीक है। चलते हैं इस क्वेश्चन को करते हैं। 2023 का ये सवाल है। To tackle the problem of pollution in cities, policy makers think that drastic actions, मतलब पॉल्यूशन की प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए पॉलिसी मेकर्स को लगता है, ये भी 2023 का सवाल है, कि drastic actions like temporary use of odd even number scheme, closing school, ये सारा एग्जाम्पल दे रहा है, ये ये, ये ब्ला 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 करके they are the way forward. Even then air clean नहीं है, मतलब जो भी तुम कर रहे हो वो क्लीन नहीं हो रहा भैया, उसे तुम्हारी हवा। Vehicles more than 15 years old compromise 1% of the, uh, comprise 1% of the total and taking them off the road will not make any difference. मतलब बेसिकली जो भी तुम्हारे स्टेप होंगे ना पॉल्यूशन के लिए बेकार है। Banning certain fuels and car types arbitrary is not proper, मतलब जो गवर्नमेंट के स्टेप्स को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। Diesel engines produce more PM 2.5 and less CO2 than petrol and CNG engines. On the other hand, both diesel and CNG engines produce more NOx than petrol engines. No one has measured. No one has measured the amount of NOx that CNG engines are emitting. Arbitrary bans on vehicles that have passed mandated fitness test and periodic pollution tests are unfair. What is needed is the scientific and reliable information about the source of pollutant on a continuing basis and technologies that will work to reduce pollution upon them. तो क्या ज़रूरत है कि हमारे पास एक साइंटिफिक और रिलायबल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि पॉल्यूटेंट्स का सोर्स क्या है, और फिर एक कंटिन्यूइंग बेसिस है टेक्नोलॉजी डेवलप करनी है जो, जो हमें पॉल्यूशन से घटाए। ये कह रहे हैं। What is the most logical and rational implication. अब ये देखो मोस्ट लॉजिकल और रैशनल, ऑब्वियसली बात है तुम मोस्ट बेटर ही आंसर चुनते हैं, ठीक है। तो अब इसको हमें करना है। अब देखना, arbitrary curbs on vehicles to reduce pollution are difficult to implement, but ये इंप्लीमेंट तो हो ही रहे हैं, इसके बारे में ज़्यादा बात ही नहीं हो रही है, तो ये गलत हो जाएगा। इंप्लीमेंट हो रहे हैं ना, ये तो बोल ही नहीं रहा कि they are difficult to implement, they are being implemented.
Knee jerk reactions can not solve the problem of pollution, but an evidence based approach will be more effective. इसके चांसेस लग रहे हैं क्योंकि ये वाला जो है ये नी जर्क है, आधा पैसेज आपके नी जर्क रिएक्शंस हैं, ये रिएक्शन है गवर्नमेंट का। नीचे वाला जो है it is the evidence based approach, भैया यहाँ से पॉल्यूटेंट आ रहा है, इसके रिसोर्स पे काम करना है, तो this can be the possibility, ये हमारा इंप्लीकेशन हो सकता है। A heavy penalty should be enforced on those driving without periodic pollution test, इस बारे में तो कहीं पे बात भी नहीं कर रहा, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। In the absence of laws to deal with problems of pollution, the administration tend to make arbitrary decisions. ये तो बोला कि एडमिनिस्ट्रेशन आर्बिट्रेरी डिसीजंस बनाता है, लेकिन ये नहीं बोला in the absence of laws to deal with the problem of pollution. Laws तो हैं, हम जानते भी हैं, और ये सब लॉज ही तो हैं घुमा फिरा के, तो कौन सा होगा इम्प्लीकेशन, जाहिर सी बात है ये होगा। बट हमने इस पर फाइनल तब बोला जब हमने चारों ऑप्शन देखे। कुछ लोग वो एक देखते ही बोलते नहीं शायद यही होगा, नहीं ऐसा नहीं करना है, आपको पूरा पैसेज कंसिडर में रख, कंसिडरेशन में रखना है, उसके बेसिस पे आपको इसको करना है। ये क्वेश्चन देख लेते हैं, 2023 का सवाल है। Household financing in India is unique. We have a tendency to invest heavily in the physical assets such as gold and property. Steps to encourage the financialization of the savings are critical. A populace accustomed to the traditional process will not simply jump into financialization. Hurdles to change include onerous bureaucracy, a skepticism of organized financial institutions, a lack of basic information about which of the myriad services and provider is best for each family, and how one can make the transition between them is necessary. ठीक है, ये क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है डेफिनेटली। अब देखो इस टाइप के क्वेश्चन में एक चीज समझना, regarding the financialization of the household savings. अब यहाँ पे क्या बोला, हाउस होल्ड फाइनेंस यूनिक है, हमारी फिजिकल इन्वेस्ट, एसेट्स में इन्वेस्ट करने की जो टेंडेंसी है वो बहुत ज़्यादा है, जैसे गोल्ड और प्रॉपर्टी हम ज़्यादा खर्च करते हैं, और हमें क्या जरूरत है, the steps to encourage the financialization of the savings critical है, मतलब हमें ये चीज़ इंकरेज करनी चाहिए। A populace accustomed to traditional process will not simply jump into financialization. ठीक है, अब समझना, a flexible environment is needed to develop solution. ये बोला कि आपको एक फ्लेक्सिबल एनवायरनमेंट होना चाहिए, it is needed to develop the solutions. ये कुछ कुछ लग रहा है कि भैया हमारा सॉल्यूशन फ्लेक्सिबल होना चाहिए, it should not be based upon the traditional approach. तो ये मुझे लग रहा है कि हो सकता है। हाउस होल्ड नीड कस्टमाइज सॉल्यूशंस, तो यही तो कह रहा है, you need a customize solution. A popular accustomed to traditional process will not simply jump into financialization. तो सिंपली आप कस्टमाइज सॉल्यूशन ही तो ढूंढोगे, तो it can be the chance. Innovation in financial technology are required, ये स्टेटमेंट तो कहीं पे लिखा ही नहीं कि हमें इनोवेशन जरूरत है। फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी की तो बात भी ठीक से नहीं कर रहा, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बारे में बात कर रहे हैं। तो आप क्या करोगे, बोलिए सर जब जैसे ही थ्री काटोगे ना, ये तो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएगा।
और एक एलिमिनेट हो गया तो बच गया वन एंड टू, सीधे कर दोगे। You can simply eliminate option three and reach the answer. ये दिखाता है कि इंपॉर्टेंस क्या है एलिमिनेशन का, इस टाइप के जब एमसीक्यू जाते हैं। तो this passage highlights the crucial need to encourage the financialization of the saving. ठीक है, तो ये चीज आपको करनी, इस तरह से आप एलिमिनेट करके भी इस टाइप के क्वेश्चंस कर सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं मोस्ट इजी सेक्शन, मिसलेनियस। 2022 में देखना 1 2 3 12 13 14 31 32 42 43 52 63 73, इसमें क्या था, क्वेश्चन पैसेज दिया, उसके बेसिस पे जनरली उसके स्टेटमेंट्स वगैरह लिख रहे थे तो उसमें से चूज करना था, इसलिए आप सही कर लेते थे। ये क्वेश्चन नंबर जाके आप चेक करोगे ना तो आप समझ जाओगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। एक क्वेश्चन हम डिस्कस भी करेंगे। 2022 में केवल 23 में केवल एक ऐसा क्वेश्चन आया, इसके चलते लोगों की हवाइयाँ टाइट हो गई। ठीक है, समझ लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो ये नॉर्मली आप सही ही कर लेते हो, तो बट इसके लिए आप प्रिपेयर्ड रहना, प्रैक्टिस करते रहो या सही कर लोगे। ये क्वेश्चन देख लो, the main threat to maintaining progress in human development comes from the increasing evident unsustainability of production and consumption patterns. जो एक थ्रेट है प्रोग्रेस uh, मेंटेन करना ह्यूमन डेवलपमेंट में, it comes from increasingly evident unsustainability of production and consumption patterns. Current production models rely heavily on fossil fuels. We not now know that this is unsustainable because resources are finite. तो fossil fuel is unsustainable. The close link between economic growth and greenhouse gas emission need to be severed. तो जो लिंक है ना इकोनॉमिक ग्रोथ और ग्रीन हाउस गैस में, इसको तोड़ने की जरूरत है अगर आपको सस्टेनेबल होना है। Some developed countries has begun to alleviate the worst effects by expanding recycling and investing in public transport and infrastructure. ये कुछ स्टेप्स उठा रहे हैं। But most developing countries are hampered by the high cost and low availability of clean energy resources. Developed countries need to support developing countries transition to sustainable human development. तो बेसिकली सस्टेनेबिलिटी की बात हो रही है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, unsustainability in production pattern is due to which of the following. अब जब ये इस टाइप का क्वेश्चन आता है ना तो आपको टेंशन ही नहीं है, मेरे को वही चुनना है जो पैसेज में दिया है, जो बाहर नहीं, नहीं दिया है वो हम हटा देंगे। सीधा क्वेश्चन होता है इस टाइप का। इस तरीके के क्वेश्चन में जनरली गलतियाँ नहीं होती हैं। ठीक है, heavy dependence upon the fossil fuel, current production rely heavily on the fossil fuel. तो हमें डेफिनेटली सस्टेनेबिलिटी के लिए इसको तो इसके चलते अनसस्टेनेबिलिटी हो रही है। Limited availability of resources, the main threat to like, uh, limited availability, the main threat to maintaining progress comes from the increasing evident unsustainability of production and consumption. यहाँ पे कोई लिमिटेड एबिलिटी की बात नहीं हो रही। Current production model relies heavily on the fossil fuel, limited की बात नहीं हो रही। We now know that this is unsustainable because resources are finite. ठीक है, तो ये हो सकता है। अब इसके बाद आता है कि भाई तीसरी चीज़, expansion of recycling, the close link between, अब देखो यहाँ तक रिसाइकलिंग की बात नहीं है, the close link between economic growth and green house gas emission need to be severed from human development, ये, ये ब्ला ब्ला ब्ला। अब आप पढ़ोगे तो प्राइमरली ये कह रहा है कि एक्सपेंशन ऑफ रिसाइकलिंग, देखो सीधी सी बात है, रिसाइकलिंग बढ़ेगा तो अनसस्टेनेबिलिटी तो कम होगी, सीधी सी बात है, अनसस्टेनेबिलिटी, अनसस्टेनेबिलिटी कम होगी तो फिर हम ये काट सकते हैं, ये काट सकते हैं, थ्री नहीं होगा, तो मेरे को वन एंड टू और टू में चुनना है, ये तो है ही है। And there is the happy dependence upon the fossil fuel, current production models rely heavily on the fossil fuel and we know that this is unsustainable because resource are finite. दोनों स्टेटमेंट उन दोनों में दिया हुआ है, heavy dependence on fossil fuel, limited availability of resources, resources are finite, limited availability of resources, तो वन एंड टू होगा, इसलिए आंसर का आंसर वन हो जाएगा। तो आपका जो आंसर था ना वो सीधे पैसेज में दिया हुआ था, इसलिए हो गया। अब इस टाइप के क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो ये था टोटल COMPREHENSION के बारे में दोस्त। ये चीज़ अगर आपने समझ ली, दो अगर ना समझ में आए तो इस वीडियो को एक दो बार और देख लेना, आपको हेल्प ऐसी मिलेगी, आपको और ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। उसके बाद जो कुछ सिखाया बस उसको अप्लाई करने की जरूरत है, करते रहो, उसके साथ उससे ज़्यादा COMPREHENSION की जरूरत नहीं है, ज़्यादा क्लासेस की जरूरत नहीं है। रीजनिंग में ये टॉपिक्स आप कर लेना, यूट्यूब पे सर्च कर लेना किसी भी फेमस टीचर का, coding decoding, direction sense, blood relation, rank और ordering, puzzle and sitting arrangement, sequence series, calendar, clock, cubes and dice, syllogism. अब देखो मेरे पास अभी इस टाइम पे टाइम नहीं मिल पा रहा मुझे कि मैं इन पे वीडियोस बना पाऊँ, तो ये वीडियोस या ये एटलीस्ट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और भी चीज़ें होती है रीजनिंग में, बट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप अपने से कर लेना। और फाइनली जो कुछ मैंने आपको सिखाया है, गो एंड टेस्ट, जो आपने सीखा है अपना पी वाई क्यूज में अप्लाई करो, प्रैक्टिस करो, ज़्यादा से ज़्यादा COMPREHENSION पे, मतलब ऐसा कभी हो जाए, मान लो एक COMPREHENSION का हमें आंसर निकल ही नहीं आता, तो उस COMPREHENSION को छोड़ के आगे भी बढ़ो। कई बार हम स्टक कर जाते हैं, यार इसका तो मेरे को करना ही करना, नहीं भैया, अगला COMPREHENSION भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, स्टक नहीं करना है। इंग्लिश समझ में नहीं आई, हिंदी पढ़ के समझ लो, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार क्या होता है ना, हमें वोकेबुलरी के चलते हम समझ नहीं पाते, बट हम उसकी अल्टरनेट लैंग्वेज में लिखा हुआ है COMPREHENSION, आप वो पढ़ते नहीं, हो सकता आप हिंदी पढ़ के कर लोगे। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये इस पर बहुत लोग कम ध्यान देते हैं। COMPREHENSION टफ होगा तो Maths रीजनिंग आसान हो गया, वाइस वर्सा, ये होता है अक्सर, दोनों टफ नहीं देता ताकि आप चीज़ों को कर पाओ। बट मेरी सलाह ये है कि इतना कर लो कि सत्ताईस सही क्वेश्चन नेट आप सही करके आ जाओ, ताकि आपके क्वालिफाई कर जाओ एग्जाम को। And don't target to do all correctly, it is important to qualify not top. Top नहीं करना है भाई, क्वालिफाई करना है। और अगर ये वीडियो यार दोस्त अच्छी लगी हो, बड़ी मेहनत से बनाई है, तो ज़रूर शेयर करना, वीडियो पे लाइक करना, कमेंट करना, ताकि आपका सपोर्ट हमें मिलता रहे। और आपके सपोर्ट के बिना तो सब कुछ बेकार है। और आप अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं टेलीग्राम पे तो UPSC Prelims with NEELESH पे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे फ्री शॉर्ट नोट्स और बहुत सारी चीज़ें मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ जो आपको हेल्प करेगा। बेस्ट पीवाई के के लिए तो आप NEELESH AIR 442 पे रजिस्टर कर सकते हैं एंड CSAT टेस्ट की प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं। तो this was all about the today's video. I hope आपको अच्छा लगा होगा और ये वीडियो दोस्त अपने किसी फ्रेंड से, एक दोस्त के साथ जरूर शेयर करना या फिर आप जिस भी ग्रुप का हिस्सा जरूर शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम हेल्प पहुँचा पाए। Thank you very much.